Hello everyone, welcome to PW only IAS। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के सेशन के अंदर, जहां पर हम अपना economy का चैप्टर नंबर 9 डिस्कस करेंगे। आप सभी जानते होंगे कि हम अपने जो UPSC वाला बुकलेट्स हैं उनको हम कवर कर रहे हैं, एंड यहाँ पर आज हम अपना जो चैप्टर नंबर 9 है fiscal policy के बारे में, उसके बारे में अच्छे से डिस्कशन करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोनों प्रीलिम्स मेंस पर्सपेक्टिव से, तो उन दोनों को आज के सेशन में हम यहाँ पे समझेंगे। सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं हमारे ऑनलाइन बैचेस के बारे में। यहाँ पर आप देख पाओगे कि अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए प्रहार और साथ साथ सृजन प्रोग्राम जो है, जहाँ पर आपको मेंटरशिप और टेस्ट सीरीज देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही साथ अगर कोई बच्चे 2026 की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली उनके सामने टाइटन संकल्प के ऑप्शंस हैं, जो कि टाइटन आपको इंग्लिश में एंड आपको संकल्प जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाएगा। उसी तरह से जो बच्चे फेस्ड मैनर के अंदर पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ पर उनके लिए प्रारंभ बैच का ऑप्शन भी डेफिनेटली अवेलेबल है। तो ये सारे जो लिंक्स हैं इनके नीचे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक्स दे दूंगा, या फिर अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमारी टीम को भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। जैसा मैं आपको बोलता ही हूँ, economy टेक्निकल है, टफ नहीं। I hope आपको ये चीज़ें पता लगी होंगी। एंड साथ ही साथ अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो मेरे Telegram channel Rishabh Sharma sir PW पे जाके आप जुड़ सकते हैं। ठीक है, अब मुद्दा समझो यार कि बात हम कर रहे थे किस टॉपिक की। टॉपिक का नाम है fiscal policy. आप लोगों ने पिछले चैप्टर्स देख लिए होंगे। पिछले चैप्टर्स में हमने मॉनेटरी policy के बारे में समझा था, एंड जब मैंने आपको मॉनेटरी policy समझाया था, मैंने तभी आपको बोला था कि कुछ चैप्टर्स बाद हमारे सामने fiscal policy भी आएगा, है ना। जब हम बात करते हैं मॉनेटरी policy की, तो आपको ध्यान क्या रखना है कि यहाँ बात होती है किसकी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। आरबीआई सेंट्रल बैंक जो है वो कुछ ना कुछ अलग-अलग एक्शंस लेता है, एंड वो सारे स्टेप्स हमने देखे भी थे, क्वांटिटेटिव टूल्स, क्वालिटेटिव टूल्स, वो सारी चीज़ें हमने समझ ली थी। यहाँ पर जब हम बात करते हैं ना fiscal policy की, तो ध्यान में रखना है यहाँ पर आ जाएगा कौन, यहाँ पर आएगी सरकार। बेसिकली जो सरकार की नीति होती है ना, उसी को हम fiscal policy बोलते हैं। अब आप पूछेंगे सरकार की ऐसी क्या नीति है, सरकार की क्या नीति है? क्या आप लोगों ने सरकार के बारे में कुछ सुना नहीं है क्या? सुना है। सरकार की बहुत सारी स्कीम्स के बारे में आप लोग सुनते हो, वो सरकार का खर्चा होता है, है ना। सरकार इतनी सारी स्कीम्स लेके आती है किसानों के लिए, ठीक है, आपके बुजुर्ग के लिए, बच्चों के लिए, पढ़ाई के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, अलग-अलग सेक्टर्स के लिए अलग-अलग स्कीम्स हमें देखने को मिलती हैं। वो सरकार का एक तरह से एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। उसी तरह से सरकार की कमाई होती है। फॉर एग्जाम्पल, मैं जब पैसे कमाता हूँ तो मैं सरकार को कुछ पेमेंट देता हूँ इनकम टैक्स की फॉर्म के अंदर। उसी तरह से आपकी जो कॉर्पोरेशंस होती हैं वो टैक्स पे करती हैं। अरे हम सब लोग जीएसटी पे करते हैं। आप भी कोई कोर्स खरीद रहे हो या कुछ भी खरीद रहे हो, राइट, आप कभी रेस्टोरेंट में जाते हो वहाँ जीएसटी पे करते हो, राइट, वो भी तो क्या है, वो भी टैक्स है, सरकार को जा रहा है। बिल्कुल सही बात है। तो दरअसल में ना सरकार के जो सारे अलग-अलग टूल्स हैं, कहाँ पर सरकार पैसा खर्च कर रही है, कहाँ से सरकार को इनकम आ रही है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़नी होती हैं। बेसिकली यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे कि सरकार का स्पेंडिंग यानी कि खर्चा कितना होना चाहिए एंड टैक्स रेट कैसे होनी चाहिए, ये हमें पता होना चाहिए। देखो आज के सेशन में ना हम पता क्या पढ़ेंगे, हमने बजट को थोड़ा डिस्कशन करना है।
क्योंकि आप नोटिस करो जब हम बात करते हैं ना बजट की, डोंट वरी अभी डिस्कस करेंगे 10-15 मिनट बाद। बजट जब हम डिस्कस करते हैं तो बजट एक ऐसे चीज है जहां पर सरकार अपनी नीतियां बताती है। बजट कई बार आपने सुना भी होगा निर्मला सीतारमन जी को कि कैसे वो बात करती हैं कि ये नई नई स्कीम्स हम यहाँ पे इन लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं एंड यहाँ पे टैक्स को कम कर दिया या ऐसे चेंजेस कर दिए, ये आपने सुना होगा। तो दरअसल में बजट क्या है? बजट भी तो हमारा एक fiscal policy का एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल ही है। उसके अलावा आप लोगों ने डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में सुना होगा कि कई बार सरकार बेच देती है किसी चीज़ को या फिर अपनी जो शेयर होल्डिंग है वो कम करने की कोशिश करती है। सुना होगा ना इस टर्म का, डिसइन्वेस्टमेंट। प्राइवेटाइजेशन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। तो इसके बारे में भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा क्योंकि जब कहीं ना कहीं सरकार अपने हिस्सा कुछ बेचती है, अपनी कंपनी बेच दी सरकार ने मान लो कोई, या उसमें अपनी शेयर होल्डिंग कम कर दी, तो सरकार ने कुछ पैसा कमाया होगा। एयर इंडिया को बेचा था, सरकार को पैसा मिला, तो वो भी अपने आप में क्या है, सरकार का एक तरह से उसको पैसा मिल रहा है, उसको रिसीट आ रहा है, उसको डिस्कस करेंगे इन टर्म्स को। Plus at the same time GST एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो आज के सेशन में ना तीन बड़े-बड़े मुद्दे आपको जो डिस्कस करने होंगे वो बजट का होगा, डिसइन्वेस्टमेंट का होगा, जीएसटी एक बहुत ही न्यूज़ में रहता है। तो इन सभी चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो लिखी हुई हैं, taxation, annual budget, welfare measure, subsidies देती है सरकार, कर्जा लेती है सरकार, सरकार के पास कई बार पैसा बच जाता है, उसको बोलते हैं सरप्लस। ठीक है, डेट का मतलब होता है कर्जा। कर्जा कब लोगे? जब आपने कमाया कम है एंड खर्चा ज्यादा किया है। सरप्लस का मतलब है कमाया ज्यादा है, खर्च कम किया है। अंडरस्टूड? तो इन सभी चीजों को हम यहाँ पे बोलते हैं आपका fiscal policy के अलग-अलग मेजर्स देखने को मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान में रखनी है क्या है कि डेफिनेटली हमारा जो fiscal policy है ना और मॉनेटरी policy दोनों मिलकर काम करते हैं, है ना, दोनों मिलकर काम करेंगे, उससे कहीं ना कहीं हम देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट करते हैं। तो these are the terms that you should remember. ठीक है, अब fiscal policy में ना अलग-अलग तरह की हो सकती है। कैसी अलग-अलग तरह की? एक हो सकती है आपकी न्यूट्रल fiscal policy. न्यूट्रल का मतलब क्या है? न्यूट्रल जैसे क्या होता है, बीच में ऐसे, है ना। न्यूट्रल में क्या होगा, आप जितना पैसा कहीं ना कहीं पैसा कमा रहे हो उतना ही पैसा अगर खर्च हो रहा है तो बराबर हुआ ना दोनों चीजें। तो यानी कि अगर मान लो सरकार की जो स्पेंडिंग है, स्पेंडिंग मतलब सरकार का जो खर्चा है वर्सेस सरकार की जो कमाई है, taxation, अगर ये दोनों बराबर हो जाए, ये तराजू अगर दोनों में बराबर हो जाए, जितना कमा रहे हैं उतना ही खर्च कर रहे हैं, तो ऐसी policy को हम क्या बोलते हैं? ऐसी policy को हम बोलते हैं neutral policy. On the other hand अगर मान लो एक ऐसी सिचुएशन आ जाए जहां पर क्या हो रहा है, जहां पर सरकार ना क्या कर रही है, सरकार खर्चा ज्यादा कर रही है, ये देखो ना स्पेंडिंग, स्पेंडिंग ज्यादा कर रही है, ज्यादा कर रही थी इसलिए वो तराजू नीचे आ गया, जो भारी होती है वो नीचे आ जाती है ना, और जो हल्की होती है ऊपर चली जाती है। तो अगर सरकार स्पेंडिंग ज्यादा करती है और उसकी कमाई कम है, ऐसी चीज को हम क्या बोलेंगे, expansionary monetary sorry fiscal policy. Monetary भी हमने डिस्कस किया हुआ है, याद करो जब हम बात करते थे रेपो रेट को कम करना वाज एक्सपेंशनरी, वहां क्या हो रहा था, मार्केट में पैसा बढ़ाया जा रहा था। याद है आप लोगों को रेपो रेट हमने जब देखा था ना कि रेपो रेट कम करना इज एक्सपेंशनरी मॉनेटरी policy, वो आरबीआई कर रहा था। यहां पर हो रहा है एक्सपेंशनरी fiscal policy, सरकार अपना खर्चा बढ़ा रही है, सरकार खर्चा ज्यादा कर रही है कमाई से।
कमाई कम है उसकी, खर्चा ज़्यादा कर रही है। इसका मतलब क्या है, सरकार खूब खर्च कर रही है, मार्केट में ज़्यादा पैसा जा रहा है। तो दरअसल में एक्सपेंशनरी वर्ड दोनों जगह सेम है। कहीं ना कहीं इन दी एंड हम क्या कर रहे हैं, हम कहीं ना कहीं ग्रोथ करने की कोशिश कर रहे हैं। याद करो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी policy में हमने देखा था रेपो रेट नीचे आती थी तो ग्रोथ होती थी। यहाँ पर भी सरकार पैसा खर्च कर रही है, खर्च क्यों कर रही होगी? कुछ सब्सिडी देगी, कुछ स्कीम्स चलाएगी, किसानों को मदद करेगी, किसी और को मदद करेगी, लोगों को पैसा पहुंचेगा, लोगों तक पैसा पहुंचेगा, तो कहीं ना कहीं उसको बोलते हैं हम एक्सपेंशनरी fiscal policy. बस ध्यान क्या रखना है, सेम कॉन्सेप्ट है मॉनेटरी वाला, बस पॉइंट ये है यहाँ पर सरकार कर रही है तो हमने उसको फिस्कल बोल दिया। ऑन द कॉन्ट्ररी एक चीज होती है हमारी कॉन्ट्रैक्शनरी fiscal policy. अब इसका मुद्दा क्या होगा, अरे उल्टा कर लो ना, एक्सपेंशन मतलब था एक्सपेंड करना, कॉन्ट्रैक्शन मतलब एक तरह से सिकुड़ना, सिकुड़ना हो गया है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर मान लो सरकार की स्पेंडिंग कम है, लेट्स से थर्टी परसेंट है एंड सरकार की कमाई ज्यादा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सरकार के पास पैसा आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है taxation के माध्यम से, पर सरकार उतना पैसा खर्च नहीं कर रही। तो उससे क्या होगा, सरकार के पास ज्यादा पैसा आएगा तो मार्केट में सरकार ज्यादा पैसा खर्च नहीं कर रही, तो एक तरह से सिकुड़ने के भी बोलते हैं contractionary fiscal policy. I hope ये बात भी आप समझ गए होंगे, राइट। अब जब हम बात करते हैं ना आपके, अ, fiscal policy की सिग्निफिकेंस, तो आप समझते ही होंगे कि इंपॉर्टेंस डेफिनेटली है। अगर मान लो ग्रोथ करनी है, राइट, तो उसके लिए fiscal policy इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो सरकार स्पेंडिंग करती है। और सोचो, खुद सोचो, जैसे सरकार स्कीम्स लेकर आती है, क्यों लेकर आती है भाई? देश में बेरोजगारी अगर है उसको खत्म करना है, देश से गरीबी को खत्म करना है। हमने ये सारे टॉपिक्स, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सारे टॉपिक्स पिछले लेक्चर्स में हम लोग पढ़ के आ चुके हैं, तो ये चीजें आपको वहां से खुद रिलेट कर लेनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब ना एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, that is with regards to the difference between direct and indirect tax. Tax तो हमने समझ लिया, टैक्स तो हमें पता है, टैक्स क्या होता है, हम जो पैसा कहने के सरकार को पे करते हैं, पर वो सेम नहीं होता। वहां पर भी दो मेजर कैटेगरीज हैं, एक हो गया आपका डायरेक्ट टैक्स, एक हो गया इनडायरेक्ट टैक्स। इसका मीनिंग क्या हुआ, देखो आप आराम से समझना इस पॉइंट को। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपने बात करता हूँ, ठीक है, जैसे मान लो व्हाटएवर मेरी कुछ इनकम है, जो भी आपको मानना है, ठीक है, मैं अपनी क्यों बताऊं, आप, आप अपनी मानो, ठीक है। मान लो एक पर्सन है, ठीक है, मैंने इसका नाम रख दिया, मैंने इसका नाम रख दिया कुछ भी अंकित, ठीक है। अब ये जो पर्सन है अंकित, ठीक है, लेट्स से ये महीने का एक लाख रुपया कमाता है, तो साल का बारह लाख कमा देगा, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं। अब महीने, सॉरी, साल का अंकित बारह लाख रुपया कमा रहा है, ठीक है। अब ये जब बारह लाख रुपया कमाएगा तो सरकार भी तो बोलेगी कि भाई हमें टैक्स दो, आपकी कमाई हो रही है, टैक्स दो। इस टैक्स को क्या बोलते हैं हम, इनकम टैक्स। क्यों? क्योंकि ये अंकित के इनकम के ऊपर लगा टैक्स, डेफिनेटली इसको इनकम टैक्स बोलेंगे, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं, ठीक है।
पर क्या आप लोग एक बात नोटिस कर रहे हो, ये टैक्स किसकी जेब से कटा? आप बोलोगे अंकित की जेब से ही कटेगा और किसकी जेब से कटेगा? अंकित को ही जेब से कटा, ठीक है। और सरकार को पे किसने किया? आप बोलोगे वो भी अंकित ने पे किया। तो हुआ क्या ना, दो चीजें यहाँ पे देखनी है। क्या दो चीजें? एक बात है कि किसकी जेब से पैसा कट रहा है, राइट, एंड दूसरी चीज है कि किसको, सरकार को कौन पे कर रहा है, कि who bears the burden, burden मतलब किसकी जेब से कट रहा है, and who pays to the government. यहां पर पता क्या है, यहां पर जो अंकित है उसकी जेब से ही पैसा कट रहा है, मतलब उसका ही ऊपर बर्डन आया, and at the same time सरकार को पे करने की जिम्मेदारी किसकी थी, वो भी अंकित की ही थी। तो दरअसल में ना ये जो बात होती है इसको हम बोलते हैं टैक्स इंसिडेंस, राइट, एंड दूसरी चीज होती है हमारा टैक्स इंपैक्ट, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब यहां पर पता क्या हो रहा है, अंकित की जेब से ही पैसा कट रहा है एंड अंकित के ऊपर ही जिम्मेदारी है उसको जमा कराने की। जब भी आपका टैक्स इंसिडेंस और टैक्स इंपैक्ट सेम पर्सन पे होता है, आई रिपीट, टैक्स इंसिडेंस और टैक्स इंपैक्ट जब आपका सेम पर्सन पर होता है उसको बोलते हैं आपका डायरेक्ट टैक्स। समझे? मैंने कमाई करी, मेरा इनकम आई, ठीक है, मेरी इनकम के ऊपर टैक्स लगेगा तो किसकी जेब से कटेगा? मेरी जेब से, और सरकार को जिम्मेदारी, सरकार को जमा कराने की जिम्मेदारी भी मेरी ही है, तो वो हो गया डायरेक्ट टैक्स। इसी तरह से होता है आपका कॉर्पोरेशन टैक्स। जैसे कोई कंपनी है, लेट्स से फिजिक्स वाला ही है या आपका रिलायंस है, व्हाटएवर। अब रिलायंस कंपनी ने कुछ पैसा कमाया होगा, ठीक है, रिलायंस कंपनी ने पैसा कमाया तो सरकार को जमा कराने की जिम्मेदारी किसकी? रिलायंस की। किसकी जेब से कटेगा? रिलायंस से ही। तो एक्चुअल में जैसे आपका इनकम टैक्स था उसी तरह से आपका जो कॉर्पोरेशन टैक्स है सर वो भी क्या हुआ, वो भी आपका डायरेक्ट टैक्स ही हुआ। ठीक है, लॉजिक लगता है, बिल्कुल सही बात है। पर फिर ये बताओ सर ये इनडायरेक्ट टैक्स क्या चीज का है? इनडायरेक्ट टैक्स समझना एक्चुअली पता क्या होता है, जैसे आप लोगों ने जीएसटी सुना होगा, अभी हम डिस्कस करेंगे GST, don't worry about it. पर आपने कभी नोटिस किया कि कई बार ना जैसे आपने मान लो कोर्स खरीदा, लेट्स से आपने पीडब्ल्यू का कोई कोर्स खरीद लिया, ठीक है, अब पीडब्ल्यू का कोर्स खरीदा उसकी या किसी भी कंपनी का व्हाटएवर कुछ भी कोर्स खरीदा, तो जीएसटी कौन पे करेगा? आप बोलोगे आप, मतलब जीएसटी वाला जो पैसा होता है वो कौन पे, पे करेगा? आप। पर सरकार को जमा क्या आप करा रहे हो? नहीं, सरकार को जमा आपकी कंपनी करवा रही है। Do you understand this point? या और छोड़ो, आप मान लो किसी होटल में खाना खाने गए, रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, वहां पर बिल बन के आया आपका सौ रुपए और इसके ऊपर जीएसटी कुछ लग गया, मान लो अठारह रुपए लग गया, तो एक सौ अठारह रुपए हुए। ये सौ रुपए तो आपने खाना खाया, ये था आपका जीएसटी, राइट, है ना। ये जेब किसकी किसकी जेब से कटा? अरे आपकी जेब से कटा, आपने पे किया है, पर सरकार को जमा किसने कराया? अरे भाई इस मालिक ने, होटल का जो ओनर था, जो रेस्टोरेंट का ओनर था, उसने जमा कराया। तो यहां पर क्या हुआ कि जेब किसी और से कटा, सरकार को जमा कराने की जिम्मेदारी किसी और की हुई। जब भी आपका टैक्स इंसिडेंस और टैक्स इंपैक्ट दो अलग-अलग एंटिटीज पे होता है ना, उसको हम बोलते हैं क्या? इनडायरेक्ट टैक्स। तो आपको ध्यान में क्या रखना है कि इंसिडेंस और impact they are on two different entities.
राइट। जब सेम एंटिटी पे था तो हमने देखा उसका क्या, उसका मीनिंग था आपका डायरेक्ट टैक्स, पर जब आपका डिफरेंट एंटिटी पे आ जाता है उसको बोलते हैं हम इनडायरेक्ट टैक्स। ठीक है, ध्यान में ये रखना है कि जो डायरेक्ट टैक्स होता है ना वो अपने आप में क्या होता है, प्रोग्रेसिव इन नेचर। प्रोग्रेसिव का मतलब क्या है, देखो एक्चुअल में आप एक चीज समझना, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे। मान लो अगर मैं ये बात कह रहा हूँ कि जिसकी इनकम कम या जिसकी इनकम जीरो लेट से, या जिसकी इनकम कम है उसके ऊपर मैं कोई टैक्स नहीं लगा रहा। ध्यान से सुनना, जिसकी इनकम कम है उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है, जिसकी बीच में कहीं इनकम है उसके ऊपर दस परसेंट टैक्स, और जो बहुत ज्यादा अमीर है उसके ऊपर बीस परसेंट, चालीस परसेंट, what ever तीस परसेंट टैक्स। ठीक है, अब यहां पर पता क्या हो रहा है, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जा रही है उसके हिसाब से क्या हो रहा है, परसेंटेज ऑफ टैक्स जो आप पे करोगे ना वो क्या होगा, वो बढ़ता जा रहा है। इसका पता क्या है, आप नोटिस करो जैसे इंडिया में इनकम टैक्स भी ऐसे ही वर्क करता है। अगर मेरी इनकम यार पांच लाख से कम है, मेरी इनकम बहुत कम है, तो वहां मुझे टैक्स नहीं देना सरकार को। ठीक है, मेरी इनकम थोड़ी सी बढ़ जाती है, मान लो पंद्रह लाख हो जाती है, दस लाख हो जाती है, वहां पर सरकार को कुछ परसेंटेज टैक्स देना होता है। पर अगर मेरी इनकम चालीस पचास लाख या उससे भी ऊपर ज्यादा है, वहां पर बहुत ज्यादा हैवी परसेंटेज ऑफ टैक्स देना पड़ता है। ये क्या है, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ रही है अकॉर्डिंगली परसेंटेज ऑफ टैक्स आपको ज्यादा देना पड़ रहा है। ये है आपका प्रोग्रेसिव टैक्स का एग्जाम्पल। तो दरअसल में ना आपके जो डायरेक्ट टैक्स होते हैं वो प्रोग्रेसिव होते हैं, समझ गए। जैसे इनकम टैक्स की बात करी, कॉर्पोरेशन टैक्स भी आपका प्रोग्रेसिव होता है। अगर कोई कंपनी बहुत कम पैसा कमाती है उसके ऊपर टैक्स बहुत कम होता है, ऐसे ऐसे करके बढ़ता रहता है। ठीक है, इस तरह से एक पता क्या चीज होती है, एक चीज होती है आपका रिग्रेसिव टैक्स। रिग्रेसिव इसका उल्टा हो गया। रिग्रेसिव का मतलब क्या होगा, रिग्रेसिव का मतलब होगा कि मान लो जैसे एक कोई इंसान है, ये कुछ पैसे कमाता है, ये कुछ और पैसे कमाता है। मान लो ये कमाता है हजार रुपए और इधर हमारे अडानी जी हैं, ठीक है, ये कमाते हैं एक करोड़ रुपए। ठीक है, ये कम कमा रहा है, ये पैसा बहुत ज्यादा कमा रहे हैं। ठीक है, पर मान लो हमें कोई ना प्रोडक्ट खरीदना था, प्रोडक्ट मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो रेस्टोरेंट में गए, ठीक है, अब रेस्टोरेंट में खाना खाने गए ना, तो रेस्टोरेंट में भाई इस बंदे के ऊपर भी अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा, इस पर्सन के ऊपर भी अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा। आप एक बात नोटिस कर पा रहे हो, अगर कल को पार्ले जी का बिस्कुट ये खरीदेंगे या ये खरीदेंगे, इन दी एंड दोनों के ऊपर टैक्स तो सेम लगेगा। ओहो, तो यानी कि जिसके पास बहुत ज्यादा इनकम है उसको बहुत ही कम परसेंटेज टैक्स देना पड़ रहा है, समझ रहे हो। अगर मैं ब-, बात कर रहा हूं कि यहाँ पे इनको अठारह रुपए टैक्स लगा, तो जरा अठारह रुपए नोटिस करो, इनके एक करोड़ का बहुत ही कम परसेंटेज हुआ, पर इसका तो बहुत ज्यादा परसेंटेज हो गया ना। तो होता क्या ना, इस चीज को बोलते हैं रिग्रेसिव टैक्स। रिग्रेसिव टैक्स अपने आप में इस बेचारे को और गरीब कर देगा। नोटिस करो, प्रोग्रेसिव टैक्स से पता क्या हो रहा है, प्रोग्रेसिव टैक्स में जो गरीब बंदा है उसको टैक्स नहीं देना पड़ रहा, अमीरों को खूब टैक्स लग रहा है, पर रिग्रेसिव टैक्स में उल्टा हो रहा है।
रिग्रेसिव टैक्स में बेचारा गरीब बंदे की कमाई बहुत कम थी एंड उसके ऊपर टैक्स काफी ज्यादा लग रहा है उसकी इनकम के हिसाब से, इनको यहाँ पे तो टैक्स बहुत ही कम लग रहा है। Do you understand this point? इसको बोलते हैं रिग्रेसिव, मतलब सेम अमाउंट ऑफ टैक्स दिया जाता है। मैंने जैसा बोला ना, पार्ले जी का सेम टैक्स देना है इन दोनों को, पर इनके इनकम के हिसाब से नोटिस करोगे तो परसेंटेज ऑफ टैक्स इसका बहुत कम होगा, इसका बहुत ज्यादा होगा। उसी तरह से एक चीज होती है आपका प्रोपोर्शनल टैक्स। प्रोपोर्शनल टैक्स में क्या होता है, यहाँ पर परसेंटेज कॉमन रहता है, ठीक है। जैसे आप इनकम के साथ अगर टैक्स पेड आप नोटिस करोगे तो एक सर्टेन वो सेम रहेगा। प्रोग्रेसिव टैक्स के साथ क्या था, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी परसेंटेज या टैक्स पेड आपका ज्यादा बन जाएगा, जैसे जैसे आपकी इनकम रिग्रेसिव के अंदर उल्टा हो जाता है, राइट। तो मुझे आप एक चीज बताओ, अगर मान लो, अगर मान लो हमें दुनिया में इक्वालिटी लानी है तो क्या चाहिए होगा? सर हमें ना प्रोग्रेसिव टैक्स के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। इनकम टैक्स, आपका कॉर्पोरेशन टैक्स, ये हमें मदद कर सकते हैं किस चीज के अंदर, आपकी इनकम इक्वालिटी लाने के अंदर, ठीक है। तो फर्क मैंने आपको समझा दिया डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स का, एंड इनका मीनिंग भी आपको एक्सप्लेन कर दिया। एक चीज मैं आपको और बताता हूँ, आप लोगों ने ना जैसे टैक्स था ना, ऐसी एक टर्म होती है आपकी एक्सपेंडिचर। क्या एक टर्म होती है? एक्सपेंडिचर, खर्चा। अब ना यहाँ पे पता क्या होता है, यहाँ पर भी दो टर्म्स का आपको पता होना चाहिए। एक है आपका प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर, एक है आपका regressive expenditure, right. Progressive expenditure की बात कर रहा हूं, टैक्सेस की बात नहीं कर रहा, अब खर्चे की बात कर रहा हूं। होता पता क्या है, अगर सरकार अमीर पर ज्यादा खर्चे, उसको बोलते हैं हम प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर। एंड अगर आप, अगर सरकार जो है गरीब इंसान पर ज्यादा खर्चे, उसको बोलते हैं हम रिग्रेसिव एक्सपेंडिचर। बात वही है एक्चुअल में। वो पता क्या रहा था, प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर, आपका जब प्रोग्रेसिव टैक्स पड़ा था, प्रोग्रेसिव टैक्स पे हमने देखा कि सरकार अमीरों पे ज्यादा टैक्स लगा रही थी तो उसको प्रोग्रेसिव टैक्स बोल दिया। अगर सरकार अमीरों पे ज्यादा खर्च करे, दैट इज प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर। जैसे जैसे जिसकी इनकम बढ़ती जा रही है उस हिसाब से सरकार उनको ज्यादा खर्च कर रही है। जैसे हो सकता है सरकार इनको ज्यादा बेनिफिट दे, इनको ज्यादा सब्सिडी दे, तो वो होगा प्रोग्रेसिव एक्सपेंडिचर। वेयर अगर सरकार गरीबों पे ज्यादा खर्च करती है वो होता है रिग्रेसिव एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, अगर मान लो सरकार को इनकम इक्वालिटी लानी है, मतलब दुनिया में इक्वालिटी लानी है, तो उस केस में क्या करना होगा? आप बोलोगे सर इक्वालिटी लानी है, पहली चीज ना इक्वालिटी के लिए इंपॉर्टेंट है टैक्स लगाओ। टैक्स किस पे? अमीरों पे ज्यादा टैक्स। तो दैट मींस हमें क्या करना होगा इक्वालिटी लाने के लिए, हमें लाना होगा क्या? प्रोग्रेसिव taxation. ये taxation वाली बात होगी, अमीरों पे ज्यादा टैक्स लगाओ गरीबों पे कम, तो प्रोग्रेसिव taxation. पर खर्चा कैसा करना होगा सर? खर्चा करना होगा रिग्रेसिव एक्सपेंडिचर।
रिग्रेसिव एक्सपेंडिचर मतलब जो जितना गरीब है उसके ऊपर पैसा ज्यादा खर्च करो, उसको ज्यादा स्कीम का बेनिफिट दो, ये बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इक्वालिटी लानी है progressive taxation and regressive expenditure के साथ आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम अच्छे से हो पाएगा, जो कि हमारा डीपीएसपी भी है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा अपनी पॉलिटी क्लासेस के अंदर। तो ये चीजें तो हमने समझ ली। अब हमें तीन मेजर मुद्दे समझने हैं। पहले हम डिस्कस करेंगे बजट के बारे में। बजट का स्टैटिक पोर्शन मैं अभी करवा दूंगा आपको। करंट पोर्शन जब अगले साल का बजट आएगा, मतलब आई थिंक, uh, uh, फर्स्ट फरवरी 2025 को आएगा, तब आपको उसका करंट पोर्शन आपको खुद कवर करना पड़ेगा, या यूट्यूब पे मैं भी आपको कुछ क्लासेस प्रोवाइड कर दूंगा, don't worry about it, right. तो पहले हम बजट पढ़ेंगे, फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है हमारा taxation के अंदर ही, that is, uh, goods and service tax, वो मेंस के पर्सपेक्टिव से अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। एंड तीसरा हमारा एक इंपॉर्टेंट मुद्दा होगा, that is with regard to disinvestment. Actual में ना जो बजट वाला पोर्शन है वो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब प्रीलिम्स मेंस दोनों से पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, और आपका जीएसटी और आपका डिसइन्वेस्टमेंट, ये मुद्दे आपके मेंस पर्सपेक्टिव से डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, तो उनको उसी तरह से हम यहाँ पे पढ़ने की आज कोशिश करेंगे। देखो मैं अगर मैं बात करूं आखिर बजट होता क्या है, तो आपका ना fiscal policy को इंप्लीमेंट करने का एक तरीका है। कहने का अर्थ क्या है fiscal policy का? देखो सरकार कुछ जगह पे पैसा खर्च करती है, कहीं से पैसा कमाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं सरकार के टैक्सेस की, तो सरकार के लिए टैक्स क्या हुआ? सरकार के लिए टैक्स ये इनकम का सोर्स हुआ, उसकी कमाई का एक साधन हुआ, बिल्कुल ठीक बात है। उसी तरह से सरकार का बहुत सारा खर्चा भी होता है, उसका एक्सपेंडिचर जिसको बोलते हैं, स्पेंडिंग आप कह सकते हो। तो जब मैं बात करता हूं बजट की, तो बजट के माध्यम से यही टैक्सेस के बारे में, एक्सपेंडिचर के बारे में हमें अच्छी खासी जानकारी मिलती है। तो यानी कि सरकार का fiscal policy इंप्लीमेंट करने का एक तरीका बन गया, that is known as budget. अब अगर आप अपना संविधान खोलकर बैठेंगे ना, आपको ये बजट शब्द कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे अगर मैं बात करता हूं ना, ये संविधान का ये आपका आर्टिकल 112, आपको बजट शब्द कहीं नहीं यूज करता हुआ देखने को मिलेगा संविधान के अंदर। उसकी जगह के ऊपर जो वर्ड यूज्ड है दैट इज एएफएस, यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब यहां पर टर्मिनोलॉजी समझो क्या लिखा हुआ है। यहां पर साफ-साफ लिखा हुआ है the president shall in respect of every financial year cause to be laid before both the houses of parliament a statement of estimated receipts and expenditure of government of India for that year in that part referred to as annual financial statement. एक एक वर्ड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पे एक वर्ड यूज किया है कि प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट साहब रखेंगे आपका जो बजट होता है। और आप बोलेंगे सर वो तो फाइनेंस मिनिस्टर रखते हैं। बिल्कुल, जो फाइनेंस मिनिस्टर रखती है on behalf of president. And यही सेम क्वेश्चन UPSC ने 2024 में पूछा हुआ है। Are you getting my point? तो इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो प्रेसिडेंट के बिहाफ के ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पे बजट को प्रेजेंट करती हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है, यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि भैया ये जो आपका बजट होता है ना, ये दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में यहाँ पे उनके सामने रखा जाता है।
I understand कि जब बात होती है बजट की तो पैसा जो है वो लोकसभा का प्रेरोगेटिव है, नो डाउट अबाउट इट, पर उसको प्रेजेंट दोनों हाउसेस के सामने किया जाता है। This is something very very important. इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप जानते होंगे कि जब मैं बात करता हूं आपके एक्सपेंडिचर की, आपके खर्चों की बात करते हैं सरकार का, तो आपने पॉलिटी में पढ़ा हुआ है कि खर्चे भी दो तरह से हो सकते हैं, या तो आपका एक्सपेंडिचर चार्ज्ड होता है, राइट, एंड दूसरा होता है आपका जो एक्सपेंडिचर मेड। कुछ ऐसा खर्चा होता है जिसके ऊपर वोटिंग नहीं होती, उसको हम बोल देते हैं चार्ज्ड एक्सपेंडिचर। जैसे प्रेसिडेंट साहब की सैलरी हो गया, आपके जजेस की सैलरी हो गया, राइट, इस तरह के कुछ खर्चे होते हैं उनको हम चार्ज एक्सपेंडिचर बोलते हैं, जिनके ऊपर वोटिंग नहीं होती। बाकियों के ऊपर जिन पर वोटिंग होती है वो मेड एक्सपेंडिचर के अंतर्गत आ जाते हैं। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो यही सारी चीजों को हम बजट कह सकते हैं, जहां पर रेवेन्यू यानी कि आपका इनकम हो गया और आपका एक्सपेंडिचर, इसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। बहुत सारी सरकार की जो अलग-अलग स्कीम्स होती हैं उनका हमें जानकारी मिलती है। तो एक तरह से पूरा एक खाता बन जाता है। आई होप बजट का बेसिक आइडिया आपको क्लियर हो गया होगा। अब एक चीज आपके दिमाग में आएगी, सर आखिर ये बजट बनाता कौन है? क्या ऐसा है कि हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो सारा का बजट अपना खुद लिखती हैं? ऐसा नहीं होता। दरअसल में हमारी, जब मैं बात करता हूं फाइनेंस मिनिस्ट्री की, अगर मैं मंत्रालयों की बात करूं तो आप जानते हो हमारे यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री है, वित्त मंत्रालय जो है, बिल्कुल सही बात है। वित्त मंत्रालय के अंदर अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। तो आप नोटिस कर पाओगे ये टोटल छह डिपार्टमेंट्स आपको आज के समय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत देखने को मिल जाते हैं। पहला आपका एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, एक आपका दीपम के नाम से है, that is department of investment and public asset management. उसके अलावा आपका डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स हो गया, आपका डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज हो गया and department of public enterprise हो गया। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जब मैं बात करता हूं बजट की, तो बजट के लिए जो डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल है that is department of economic affairs. दरअसल में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स की भी ना आगे आगे डिवीजन है, तो जो यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स की जो बजट डिवीजन है ना, वही बजट को बनाती है। तो कल को यह भी सवाल आ सकता है कि दरअसल में कौन सा डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल है, तो आपको ध्यान में रखना है कि वित्त मंत्रालय का डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का जो बजट डिवीजन है वो रिस्पॉन्सिबल होता है बजट को बनाने के लिए। क्या ये बात क्लियर हुई? ठीक है, ये टोटल छह डिपार्टमेंट इस तरह से हमें देखने को मिल जाते हैं। अब एक काम करते हैं, थोड़ा सा पहले समझते हैं कि यार आखिर बजट में क्या-क्या चीजें होती हैं। देखो, मैंने आपको एक चीज समझाई कि बजट है क्या। बजट सरकार के लिए यही तो है कि भाई कितना पैसा कहां से आ रहा है एंड कितना पैसा आप कहां पे खर्च कर रहे हो, यही तो मुद्दा होता है ना। तो इसको ही प्रेजेंट करने का ना अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज आ जाती हैं। ये जो आपके सामने टर्मिनोलॉजीज आप देख पा रहे हो, रिसीट्स, आपका एक्सपेंडिचर, आपका you know capital receipt, revenue receipt, इस तरह की चीजें देखने को मिल जाती हैं। अब बहुत बच्चों को इन टर्म से बहुत ज्यादा डर लगता है, पर आपको घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। आप ध्यान से समझ लेना मेरी बात को, एंड I am sure ये वाली चीज आप कभी नहीं भूलोगे जिंदगी के अंदर। बस पांच मिनट में आपकी अटेंशन चाहूंगा। अगर आपने पांच मिनट अटेंटिवली सुन लिया तो आई थिंक ये वाला टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा।
देखो लेट्स से मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान लो आपकी ना फैमिली की बात करते हैं, मैंने क्या कहा, आपकी फैमिली की बात करते हैं, और मैंने आपको बोला कि यार आपकी फैमिली की इनकम है पांच सौ रुपए। कितनी इनकम है? पांच सौ रुपए। चलो ठीक है, आप लोग मुझे ये बता सकते हो कि अगर आपकी फैमिली ने पांच सौ रुपए कमाए होंगे तो कहां कहां से आ सकते हैं? सोच के बताओ एक बार। आप बोलोगे सर ठीक है पांच सौ रुपए आए हैं, ठीक है, इसके बहुत सारे सोर्सेज हो सकते हैं। लेट्स से कोई ऐसा हो आपकी फैमिली के अंदर जो कहीं ना कहीं कुछ यहाँ पर आपका कहीं से जॉब करता हो कहीं पे, वो एक तरीका हो सकता है कि कोई जॉब हम कर रहे हैं एंड वहां से हर महीने यहाँ पे हमें सैलरी आती हुई देखने को मिल जाती है, सही बात है। और कहाँ कहाँ से पैसा आ सकता है? और आप कह सकते हो कि सर पैसा हमें और भी तरह से आ सकता है। जैसे लेट्स से अगर मैं बात करूं तो हमारी कोई दुकान हुआ करती थी, हमारा कोई घर था, हमारी कोई जमीन थी, हमने उसको बेच दिया तो वहां से पैसा कमा सकते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, राइट। तो पैसा कमाने के तो ये अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से मैंने बोल दिया यार आपकी फैमिली का भी कुछ खर्चा है, मान लो मैंने बोल दिया पांच सौ रुपया ही खर्चा है, तो उस केस में क्या आप मुझे ये बता सकते हो कि कहां कहां पैसा खर्च करते हो? आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल बता सकते हैं। पैसा खर्च हो सकता है आपका, लेट्स से घर में सब्जियां चाहिए हो सकती हैं, घर में फ्रूट्स चाहिए हो सकते हैं, बिजली का बिल भरना है, पानी का बिल भरना है, ऐसे बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं, ठीक है। कुछ और भी खर्चे हो सकते हैं। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं, आपका खर्चा ये भी हो सकता है कि आपको कुछ नई दुकान खरीदनी थी तो आपको एक बहुत बड़ा खर्चा वहां पे करना पड़ेगा। Are you getting my point? तो जो चीज आपकी फैमिली के लिए ट्रू है वही चीज आपकी सरकार के लिए भी ट्रू है। सरकार को भी कुछ खर्चे करने पड़ेंगे, सरकार को भी कहीं से पैसा आएगा। तो एक्चुअल में ना, जैसे मैंने आपको बताया कि एक फैमिली का खर्चा होता है, सेम चीज हमारे सरकार के लिए भी, बजट के लिए भी अलग-अलग चीजें खर्चे हो सकते हैं, अलग-अलग कमाई के साधन हो सकते हैं। पहले मैं आपको ना थोड़े से सरकार के आपके खर्चे दिखा देता हूं कि सरकार खर्चे कहां पे करती है। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं, आ, सरकार का खर्चा क्या हो सकता है? आप बोलोगे सर एक तो खर्चा बहुत बड़ा ये होता है कि सरकार के कर्मचारी होते हैं, सरकारी कर्मचारी जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते हैं, उनको सरकार क्या देती है? सैलरी देती है। सैलरी हो गया, पेंशन हो गया, इस तरह के कुछ कुछ खर्चे होते हैं सरकार के। बिल्कुल सही बात है, मैं सबके एग्जांपल्स दे दूंगा, घबराना नहीं है, पर पहले कॉन्सेप्ट को समझो। तो इस तरह के खर्चे होते हैं और आप नोटिस करोगे यार ये वो वाले खर्चे हैं जो सरकार बार बार कर रही है खर्ची, मतलब कि अभी इस महीने सैलरी दे दी, फिर अगले महीने दे देंगे, फिर अगले महीने दे देंगे, ऐसे खर्चे रेगुलर बेसिस के ऊपर होते जा रहे हैं। तो सरकार का एक तो खर्चा यहाँ पे होता होगा। इसके अलावा भी कोई बड़े बड़े खर्चे होंगे? हाँ बिल्कुल सर, और भी बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल सरकार कहीं पे सर सड़क बना रही है, मान लो कुछ ब्रिज बना रही है, या फिर लेट्स से सरकार ने कुछ जमीन खरीद ली, लैंड बाइंग, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया, ये सारे क्या हैं? ये सारे बहुत बड़े वाले खर्चे हैं। Are you getting my point? ये सब ऐसा खर्चा है जो मतलब बार बार नहीं हो रहा, समझ रहे हो? रोड एक बार ही बना दी, उसके बाद हाँ गड्ढे बड्ढे आएंगे, वो बात अलग चीज है, पर एक बार आपने इंफ्रास्ट्रक्चर यहां पे क्रिएट कर दिया, एक बार अपना एसेट क्रिएट कर दिया। Are you getting these things? ये बहुत बड़े वाले खर्चे हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अब सरकार की सर कमाई कहां से हो सकती है? कुछ उनका भी एक आइडिया देंगे क्या? बिल्कुल देंगे। सरकार की कमाई के साधन क्या हो सकते हैं? आप बोलोगे यार सरकार की सर कमाई तो एक बहुत मैसिव लेवल के ऊपर टैक्सेस की फॉर्म में होती है। होती है नहीं होती? बिल्कुल होती है। टैक्सेस फॉर्म में कैसे? अरे भाई आप लोग पैसा कमाते हो, चलो आप नहीं कमाते, मैं कमाता हूं, मैं टैक्स देता हूं, इनकम टैक्स सरकार को, ठीक है, आप भी देते हो, आप ये मत सोचो कि मैं नहीं देता। अरे आप लोग भी जीएसटी पे करते हो नहीं करते हो? बहुत सारे आप कहीं पे खाना खाने जाते हो वहां पे जीएसटी लगता है, बहुत सारी चीजों के ऊपर जीएसटी लगता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, उसको भी कभी डिस्कस कर लेंगे। तो ये टैक्स जाता किसको है भाई? ये सरकार को ही तो जा रहा है। तो क्या सरकार के लिए आपका चाहे इनकम टैक्स हो गया या आपका जीएसटी हो गया, क्या ये सरकार की कमाई नहीं है? आप बोलोगे बिल्कुल है सर, सरकार की कमाई है। और क्या चीजें हो सकती हैं सरकार की कमाई के अंदर? और क्या चीजें हो सकती हैं? एक बहुत बड़ी चीज सरकार की कमाई होती है, पता है क्या? सरकार बहुत सारे अलग-अलग पीएसयूज को कई बार बेचती है। देखा होगा ना आप लोगों ने, सरकार ने इसको बेच दिया, उसको बेच दिया, बहुत सारी संस्थाओं को सरकार कई बार बेचती है। तो जब भी सरकार इस तरह से अपने कोई एसेट को सेल करती है, वो भी तो एक खर्चा, खर्चा नहीं, वो भी तो एक सरकार के लिए कमाई का साधन हुआ। बिल्कुल ठीक बात है। अब आप ना, मैंने बस एक एक एग्जांपल दिया, अभी मैं और एग्जांपल दे दूंगा, पर क्या आप एक बात नोटिस कर पा रहे हो कि सर इधर आपने वो चीजें लिखी हैं इस साइड के अंदर, मतलब ये वाली साइड के ऊपर, इसको थोड़ा मैं अलग कलर से बना देता हूं कि इस साइड के ऊपर सर आपने वो वाली चीजें लिखी हुई हैं जहां से सरकार की, सरकार का एक्सपेंडिचर होता है, राइट। एंड इस साइड आपने वो चीजें लिखी हैं जो सरकार के लिए कमाई का साधन बनती हैं। बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। पर क्या आप नोटिस कर पा रहे हो कि यार ये वाले भी ना, अगर मैं इस एरिया की बात करूं तो ये आपके सरकार के वो वाले खर्चे हैं। कौन से वाले खर्चे हैं? जो सरकार को रिपीटेडली करने पड़ रहे हैं, रेगुलर बेसिस पे करने पड़ रहे हैं। पर ये वाले जो खर्चे थे ये वैसे नहीं है, ये बड़े खर्चे हैं पर रिपीटेडली नहीं हो रहे। उसी तरह से अगर मैं बात करूं सरकार की कमाई की, ये सरकार की कमाई रेगुलर बेसिस पे आ रही है, ये वाली कमाई कभी-कभी आएगी जब सरकार ने वो चीज बेची होगी। तो फर्क समझ पा रहे हो कि हाँ कमाई के साधन है, आपके खर्चे के भी खर्चे भी अलग-अलग जगह पे आप कर रहे हो, पर खर्चों में भी अलग-अलग टाइप्स हैं। बात समझ गए? अब इनके थोड़े नाम भी मैं आपको समझाऊंगा, पर I am sure आप लोगों को ना मैंने कई बार एसेट और लायबिलिटी का मतलब समझाया हुआ है। एक्चुअल में होता पता क्या है, जैसे मान लो ये मेरा फोन है मेरे सामने, ये मेरा है, किसका है? मेरा है, तो ये मेरा एसेट हुआ।
समझ रहे हो? ऐसे ही मान लो सरकार ने एक सड़क बनाई, तो कहीं ना कहीं वो सरकार ने क्या कर दिया, वो सरकार ने एक एसेट क्रिएट कर दिया। Are you getting this thing? कोई चीज किसी की होती है ना, ओनरशिप होती है, तो उस चीज को हम उस चीज का एसेट बोल देते हैं। तो यहाँ पर आप एक चीज नोटिस कर पा रहे हो कि जब ना सरकार ने यहाँ पर सड़क बनाई, ब्रिज बनाया या कोई जमीन खरीदी, सरकार ने क्या किया, अपना एसेट क्रिएट किया। किया या नहीं किया? बिल्कुल किया। पर इस केस में मुझे बताओ, जब मैं बात कर रहा हूँ सैलरी या पेंशन की, क्या सरकार ने जब ये खर्चा किया तो क्या कोई सरकार का एसेट क्रिएट हुआ? अरे नहीं सर, सरकार के एम्प्लॉइज थे, सरकारी मुलाजिम थे, सरकार ने उसको यहाँ पे पेंशन दी या सैलरी दी एंड अकॉर्डिंगली बस बात खत्म, कोई एसेट तो क्रिएट नहीं ना हो रहा। तो दरअसल में ना यहाँ पर ये वो वाला खर्चा है जहाँ पर एसेट के ऊपर या लायबिलिटी के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं आता। उसी तरह से यहाँ पर आप देखो, जब मैं कमाई की बात कर रहा हूँ, अब कमाई के अंदर यहाँ पे मैंने बोल ही दिया कि सरकार ने अपनी जमीन बेची या सरकार ने पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बेचे, पीएसयू बेचा, तो सरकार ने एसेट को सेल किया। तो कहने का अर्थ पता क्या है, यहाँ से सरकार की कमाई हो रही है एंड यहाँ पर भी आपका एसेट और लायबिलिटी में बदलाव आ रहा है। पर यहाँ पर अगर हम बात करें टैक्सेस के अंदर, यहाँ पर आपने सरकार को टैक्स दे दिया, बात खत्म, कोई एसेट कोई लायबिलिटी थोड़ी क्रिएट हुई। नहीं सर, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, ना एसेट पे कोई इंपैक्ट आया ना लायबिलिटी पे कोई इंपैक्ट आया। तो क्या आप एक चीज नोटिस कर पा रहे हो कि हमने सर सरकार की कमाई के साधन भी देखे, सरकार के खर्चे भी हमने यहाँ पे देखे, पर हमने ये नोटिस किया कि भाई सरकार की कमाई के अंदर भी दो टाइप्स थे, एक ऐसी टाइप जिसके अंदर एसेट के ऊपर कोई इंपैक्ट आ ही नहीं रहा, एक ऐसी टाइप जहाँ पर एसेट या लायबिलिटी के ऊपर इंपैक्ट आ रहा है। उसी तरह से जब मैं बात करता हूँ सरकार के खर्चों की, तो सरकार के खर्चे भी दो तरह से थे, एक ऐसे खर्चे जहाँ पर हमें एसेट और लायबिलिटी पे कोई इंपैक्ट नहीं देखने को मिल रहा, वेयर एज कुछ ऐसे खर्चे भी थे जहाँ पर एसेट और लायबिलिटी पे इंपैक्ट दिख रहा है। अब बस इनके नाम होते हैं। अगर तो मान लीजिए, अगर तो मान लीजिए लेट्स से अगर एसेट लायबिलिटी पे कोई इंपैक्ट नहीं आएगा तो इस चीज को हम बोल देंगे क्या, रेवेन्यू। समझ गए? और क्योंकि यहाँ पे ये क्या है, ये इनकम है ना, तो यहाँ पे इनकम के लिए वर्ड यूज होता है रिसीट्स। रिसीट वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये इनकम है, मतलब एक तरह से यहाँ पे पैसा आ रहा है या रेवेन्यू से पैसा आ रहा है, राइट। और यहाँ पे इसलिए मैंने रेवेन्यू क्यों वर्ड यूज किया, क्योंकि यहाँ पे एसेट के ऊपर कोई चेंज नहीं आया। यहाँ पर जब मैं बात कर रहा हूँ एसेट सेलिंग की, तो एसेट के लिए जब वर्ड आएगा तो वर्ड आएगा कैपिटल, एंड क्योंकि पैसा आ रहा है तो मैं वर्ड यूज कर दूँगा इसके साथ रिसीट्स। अगर मैं इधर बात करूँ, यहाँ पे नोटिस करो एसेट के ऊपर बदलाव आया, आंसर इज यस, तो इसका नाम पर क्या पड़ेगा, कैपिटल। पर क्योंकि ये खर्चा है तो इसको हम बोल देंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर।
उसी तरह से यहाँ पर मैं ऊपर की बात करूँ, यहाँ पर क्या एसेट लाइबिलिटी में बदलाव आया? नहीं आया, तो वर्ड यूज होगा यहाँ पे रेवेन्यू, एंड क्योंकि खर्चा था तो वर्ड आएगा एक्सपेंडिचर। क्या ये टर्म्स आपको समझ आई? मैं जस्ट एक बार समराइज कर देता हूँ। एक्सपेंडिचर का मतलब पैसा जेब से बाहर जाना, रिसीट, रिसीट का मतलब पैसा जेब में आना, समझ गए हो? तो अगर रिसीट का वर्ड यूज है ना, आप बस ये देखो क्या सरकार को पैसा मिल रहा है, अगर आंसर है हाँ तो आप उसको रिसीट बोल दोगे। एसेट बेचा पैसा आया, रिसीट हाँ। टैक्स से सरकार को पैसा आया हाँ, तो वर्ड यूज हो गया रिसीट। रिसीट का मतलब सरकार की जेब में पैसा आ रहा है, एक्सपेंडिचर का मतलब सरकार की जेब से पैसा जा रहा है। और बात अगर मैं बात करूँ रेवेन्यू और कैपिटल की, ये वर्ड कैसे यूज करेंगे? रेवेन्यू तब यूज करेंगे जब एसेट और लायबिलिटी पे कोई इंपैक्ट नहीं आ रहा, अगर इंपैक्ट आ रहा है तो वर्ड यूज हो जाएगा कैपिटल। फर्क समझ आया? जैसे फॉर एग्जांपल सड़क बनाई सरकार ने, सड़क बनाई सरकार ने तो सरकार का पैसा खर्च हुआ, तो वर्ड तो एक्सपेंडिचर आ जाएगा। साथ में क्या हुआ, सड़क बनाने की वजह से सरकार को एसेट क्रिएट हुआ, तो एसेट में बदलाव आया, बिल्कुल आया, तो वर्ड यूज हो जाएगा आगे कैपिटल। बस इस तरह से आप कोई भी निकाल सकते हो। जैसे मान लो टैक्स की बात थी, टैक्स सरकार को मिला, सरकार को टैक्स मिला, मिला मतलब सरकार की जेब में पैसा आया, पैसा आया तो आपका क्या हुआ, रिसीट, रिसीट तो हुआ, पर क्या एसेट लायबिलिटी में कोई बदलाव आया? नहीं आया, तो वर्ड यूज हो जाएगा यहाँ पे रेवेन्यू रिसीट। यही आपकी टर्मिनोलॉजीज होती हैं जो बजट के अंदर बच्चों को बहुत बहुत ज्यादा कंफ्यूज करती हैं। बट I hope जितनी क्लैरिटी से मैंने समझाने की मैं कोशिश कर रहा था आप वो चीज समझ पा रहे होंगे। तो थोड़ा सा ना इसके बजट के इस तरह से टाइप्स बन जाते हैं। अब थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेते हैं ताकि आपका कोई डाउट रहे ही ना। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मैं कह रहा था ना, आपके बजट के अंदर एक हो गया आपका रिसीट, रिसीट मतलब पैसा आ रहा है, एक्सपेंडिचर मतलब पैसा जेब से बाहर जा रहा है। अब इसके अंदर भी ना रिसीट को भी दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक होगी रेवेन्यू वाली रिसीट, एक होती है कैपिटल रिसीट। रेवेन्यू का मतलब क्या था? रेवेन्यू का मतलब एसेट और लायबिलिटी में कोई बदलाव नहीं आ रहा, कैपिटल का मतलब एसेट और लायबिलिटी में बदलाव आ रहा है। सेम चीज आप एक्सपेंडिचर के लिए, यहाँ पर भी रेवेन्यू और कैपिटल, रेवेन्यू का मतलब एसेट लायबिलिटी में नो चेंज, एक्स कैपिटल का मतलब एसेट या लायबिलिटी में कोई चेंज आया। कुछ एग्जांपल देख लो, जैसे टैक्स रिसीट्स होती हैं, वो तो मैंने आपको बता ही दिया, टैक्स रिसीट्स होगा तो बिल्कुल। उसके अलावा कुछ आपकी नॉन टैक्स रिसीट्स भी हो सकती हैं। मान लो जैसे आप एग्जांपल समझो, मान लो आपने, आपने ना चालान कटवा लिया, ठीक है, आप बाइक पर जा रहे थे या जैसे भी जो भी आपने, अ, सीट बेल्ट नहीं पहनी थी, तो चालान कट गया आपका। पैसा किसको जा रहा है? सरकार को जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। तो क्या सरकार को पैसा मिला? आंसर इज यस, मिला, तो रिसीट तो हुआ, नो डाउट अबाउट इट। पर क्या वहाँ पे कुछ एसेट लायबिलिटी में चेंज आया? नहीं, कोई चेंज नहीं आया। तो आपके नॉन टैक्स रिसीट्स भी कहाँ आएँगे? वो भी आपके यहाँ यहीं पे आएँगे रेवेन्यू रिसीट के अंदर। आप लोग कई बार अपना सर्टिफिकेट बनाते हो, कुछ, कुछ भी certificate, birth certificate, caste certificate, you know, कुछ इस तरह से, uh, सरकार से आप अलग-अलग सर्टिफिकेट बनाते हो, कुछ छोटी-मोटी पेमेंट होती है वहाँ पे, बिल्कुल होती है। अरे ड्राइविंग लाइसेंस बनाते हो, पेमेंट करते हो सरकार को, बिल्कुल। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया आपने, बिल्कुल सरकार को पैसा पे किया, पैसा पे किया, सरकार को पैसा मिला, तो सरकार के लिए क्या हुआ? रिसीट हुआ, पैसा आ रहा है, और कोई एसेट लायबिलिटी भी चेंज नहीं आ रहा, तो बिल्कुल वो चीज भी क्या है, वो भी आपकी नॉन टैक्स रिसीट है जो कि आपकी रेवेन्यू रिसिप्ट में आ जाएगी। I hope this is completely clear to all of you.
उसी तरह से अगर मैं बात करूं कैपिटल रिसीट की, तो यहां पर एक इन्होंने कुछ कुछ टाइप्स दी हुई हैं। एक तो डिसइन्वेस्टमेंट मैंने आपको बता ही दिया, सरकार कुछ बेच रही है, राइट। तो सरकार कुछ बेच रही है तो सरकार के बेचने की वजह से सरकार को पैसा मिल रहा है, मिल रहा है मतलब रिसीट, सही बात है। And plus at the same time सरकार का एसेट था ना, सरकार की वो कंपनी थी, सरकार का एसेट था, वो एसेट बिक गया तो एसेट में कम हो गया, एसेट खत्म हो गया वो या तो या कम हो गया, तो एसेट लायबिलिटी में बदलाव आया, बिल्कुल। इसलिए डिसइन्वेस्टमेंट क्या होगा आपका, कैपिटल रिसीट होगा। रिसीट मतलब पैसा आ रहा है, कैपिटल का मतलब एसेट लायबिलिटी में बदलाव, दैट इज इट। उसी तरह से मान लो सरकार ने पैसा उधार लिया, सरकार ने पैसा बोरो किया। अब सरकार ने अगर पैसा बोरो किया, कहीं से आप उधार ले रहे हो, मैंने किसी और से उधार लिया, तो क्या मेरे पास पैसा आया? आंसर इज यस, बिल्कुल आया। भले ही पैसा मैंने 10 लाख किसी दोस्त से उधार ले लिया, तो मुझे रुपया तो मेरी जेब में आ रहा है ना, बिल्कुल आ रहा है। तो हुआ तो ये रिसीट, क्योंकि मुझे पैसा मिल रहा है तो रिसीट तो हो गया। पर क्योंकि मैंने उस बंदे से पैसा उधार लिया हुआ है तो मुझे फ्यूचर में वो पैसा रिटर्न भी करना पड़ेगा, तो मेरे ऊपर एक लाइबिलिटी बन चुकी है उस पैसे को रिटर्न करने की। अब लाइबिलिटी में बदलाव आया, एसेट लाइबिलिटी में कुछ चेंज आता है तो क्या डालते हैं उसको सर, कैपिटल ही तो बोलते हैं। तो पैसा आ भी रहा है बोरोइंग से तो रिसीट है, और क्योंकि लाइबिलिटी बढ़ गई है मेरी तो इसलिए कैपिटल रिसीट हो गया। रिकवरी ऑफ लोन्स, लोन्स की रिकवरी, उस केस में क्या होगा, आपने किसी को लोन दे रखा था, सरकार ने किसी को लोन दे रखा था, अब वापस आ रहा है वो पैसा, पैसा वापस आ रहा है मतलब मेरी जेब में पैसा आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो रिसीट में तो होगा बिल्कुल। और क्योंकि लोन आपने रिकवर कर लिया, आपने किसी को लोन दिया हुआ था, आपका एसेट था, अब वो रिकवर हो चुका है तो आपका एसेट कम हो जाएगा। एसेट कम हो गया सर, एसेट में बदलाव आया, बिल्कुल आया, तो आपका रिकवरी ऑफ लोन्स भी कैपिटल होगा। रिसीट था क्योंकि पैसा मिल रहा था, आपका रिकवरी ऑफ लोन्स के अंदर एसेट आपका कम हो चुका है, एसेट में चेंज आया है, तो recovery of loans will also be a part of capital receipts. I hope this is pretty much clear to everyone. बाकी देख लो यार, थोड़ा सा इसको अब थोड़ा और पढ़ लो, ठीक है। रेवेन्यू के केस के अंदर होता क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर आप नोटिस करना, इसका शॉर्ट टर्म इफेक्ट होता है। आप कोई भी रेवेन्यू वाला टर्म देखो ना, जैसे टैक्स रिसीट हो गया, नॉन टैक्स रिसीट हो गया, ये शॉर्ट टर्म इफेक्ट वाली चीजें हैं। एक ही साल के अंदर जनरली हमें इसका इंपैक्ट देखने को मिल जाता है, बार बार ये चीज होती है, रेकरिंग होती है, रेगुलर बेसिस पे होती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने आपको बताई कि जब भी आप वर्ड यूज करोगे रेवेन्यू का, तो उसका अर्थ क्या होगा कि वो एसेट या लाइबिलिटी के अंदर कोई बदलाव लेकर नहीं आता है, यही अर्थ होता है आपके रेवेन्यू का। गेटिंग इट? तो टैक्स रेवेन्यू के अंदर आपका डायरेक्ट टैक्स हो गया, जैसे आपका इनकम टैक्स, आप पैसा कमाते हो, इनकम आपकी सरकार उसके ऊपर टैक्स लेती है, तो वो डेफिनेटली डायरेक्ट टैक्स है। इसी तरह से आपकी कंपनीज कमाती है पैसा, तो वो क्या है, कॉर्पोरेशन टैक्स है, वो भी यहाँ पे पे करती हैं। क्योंकि डायरेक्टली आप यहाँ पे जो पर्सन की जेब से पैसा जा रहा है वही सरकार को पैसा पे कर रहा है, तो इनको बोलते हैं direct tax. On the other hand अगर मैं बात करूँ जीएसटी की, डेफिनेटली ये भी आपके रेवेन्यू रिसीट का ही पार्ट है, पर ये इनडायरेक्ट टैक्स है। क्यों? क्योंकि देखो अगर मान लो मैं एक रेस्टोरेंट से खाना खा रहा हूँ, इन दी एंड क्या हो रहा है ना, पैसा जो जीएसटी का पे हो रहा है वो मेरी जेब से हो रहा है, पर मेरी ज़िम्मेदारी थोड़ी है सरकार को पैसा पे करने की, वो उस होटल वाले की या रेस्टोरेंट वाले की ज़िम्मेदारी है। तो जेब से मेरी जा रहा है पर ज़िम्मेदारी किसी और की है। ऐसी चीज को बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स, कि ज़िम्मेदारी किसी और की पर पे किसी जेब की और से हो रहा है। डायरेक्ट टैक्स के अंदर मेरी ही जेब से पैसा कट रहा है और मेरी ही ज़िम्मेदारी है उसको जमा कराना, समझ गए? तो ये सारे आपके रेवेन्यू रिसीट के अंदर आ जाते हैं। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की, बस जैसे पेंशन हो गया, सैलरी हो गया, इंटरेस्ट हो गया, सब्सिडीज वगैरह हो गया, ठीक है, ये सब जो चीजें सरकार पे करती है, पे करती है तो सरकार की जेब से पैसा जा रहा है, बिल्कुल, तो एक्सपेंडिचर है। एंड क्योंकि ये रेकरिंग है, बार बार हो रहा है, एसेट लाइबिलिटी पे कोई इंपैक्ट नहीं आता, तो this becomes revenue expenditure. I hope this is clear also. इसी तरह से कैपिटल रिसीट भी हमने देख लिया। कैपिटल रिसीट का मतलब क्या था? लंबे टर्म के लिए ब्रिजेस बन रहे हैं, रोड्स बन रहे हैं, लोन्स दिए जा रहे हैं, वो सब चीजें थी। पैसा मिल रहा है तो रिसीट है, पैसा जा रहा है तो आपका एक्सपेंडिचर है। मल्टीपल अकाउंटिंग पीरियड्स होते हैं, रिपीटेडली नहीं होता ये आपका, नॉन रेकरिंग, ऐसा नहीं है कि बार बार हुए जा रहा है। इससे या तो आपके एसेट की वैल्यू बढ़ती है, मतलब रिसीट के अंदर, या फिर आपके सॉरी एसेट की वैल्यू कम होती है, या फिर लाइबिलिटी की वैल्यू बढ़ती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने लोन लिया, जैसे आपने लोन लिया, सरकार ने लोन लिया, तो सरकार ने लोन लिया था तो सरकार को पैसा मिला, बिल्कुल मिला, तो सरकार के लिए क्या हो गया, रिसीट तो हो गया, बिल्कुल ठीक बात है। पर क्योंकि सरकार को अब ये लोन वापस भी करना पड़ेगा, इनको रिटर्न भी करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे लाइबिलिटी आ चुकी है सरकार के ऊपर, तो बिल्कुल यहाँ पर आपके लाइबिलिटी की वैल्यू बढ़ी है, बिल्कुल सही बात है। तो इसलिए लोन जो होता है वो अपने आप में डेट क्रिएटिंग आपका रिसीट देखने को मिल जाएगा। कई बार आपने कुछ बेच दिया अपना, सरकार ने अपना एसेट बेच दिया, अपनी कंपनी बेच दी, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में सरकार को पैसा मिल रहा है बेचने के ऊपर, पर सरकार का जो एसेट था वो कम हो जाता है, तो उसकी वैल्यू एसेट की डिक्रीज हो जाती है। तो वो भी आपका क्या है, वो भी आपका कैपिटल रिसीट ही है, बस वो नॉन डेट वाला है, क्योंकि डेट वाली बात थोड़ी है, डेट वाली बात तो यहाँ आ गई थी, ये नॉन डेट वाली है। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ कैपिटल एक्सपेंडिचर की, कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब सरकार खर्च कर रही है और अपना एसेट लाइबिलिटी में कोई बदलाव आ रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल सरकार ने कोई जमीन खरीदी, बिल्डिंग खरीदी, मशीन खरीदा, इक्विपमेंट खरीदा, खरीदा मतलब सरकार का खर्चा हो रहा है, एंड यहाँ पर डेफिनेटली सरकार के एसेट भी तो बन रहे हैं, जमीन बनाने की वजह से सरकार का वो एसेट हो गया है। Definitely all these things come under capital वाला अकाउंट, राइट। अब देखो यार, ये बातें तो होगी सारी, ये तो सारी टर्मिनोलॉजीज मुझे पता है कि आप लोगों ने समझ ली होंगी, अगर आप अच्छे से वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपकी चीजें समझ आ गई होंगी। अब दिक्कत एक और आती है यार, बजट किस किस तरह के होते हैं। देखो एक चीज होती है आपकी सरप्लस बजट।
मैंने आपको जैसे अभी बताया कि सरकार या तो पैसे कमाती है और सरकार पैसे खर्च करती है। सिंपल सी चीज है, मैं आपको एग्जांपल समझाता हूं। मान लो सरकार पांच सौ रुपया कमा रही है, पर सरकार का खर्चा है लेट्स से छह सौ रुपए। क्या मैंने बोला? मैंने बोला सरकार कमा रही है पांच सौ रुपए पर खर्च कर रही है छह सौ। तो यहां पर पता क्या हुआ, यहां पर आपका जो खर्चा था वो ज्यादा हो गया, कमाई कम है आपकी, खर्चा ज्यादा है, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, ये तो वो वाली सिचुएशन आ गई। बिल्कुल, कमाई कम खर्चा ज्यादा, ऐसी चीज को हम बोलते हैं डेफिसिट बजट। डेफिसिट मतलब घाटा हो गया है। आप सोचो ना यार कि एक बार कि हुआ क्या है, कमाई पांच सौ रुपए थी, खर्चा आपने छह सौ रुपए का कर दिया, तो घाटा तो हुआ ना सौ रुपए का। बिल्कुल। अब बच्चों के दिमाग में डाउट ये आता है कि यार ऐसा कैसे हो गया, कमाई पांच सौ है हमारे फैमिली की, खर्च हम छह सौ रुपए करे जा रहे हैं, ये सौ रुपए कहां से आएगा? अरे ये सौ रुपया कुछ नहीं, आप उधार लोगे। Are you getting my point? तो ये जो आपका घाटा होता है ना, वो कहीं ना कहीं आपको उधार लेना पड़ता है, तब जाके आप उस घाटे को फिल करते हो। ऐसी चीज को बोलते हैं हम डेफिसिट बजट। इसी तरह से आपका सरप्लस बजट होता है, जहां पर आप कमाते खूब हो, आप खर्चा कम करते हो, ठीक है, income is more than the expenditure, उसको हम बोल देंगे सरप्लस बजट। एंड अगर मान लो दोनों के दोनों सेम हो जाए, जितनी कमाई उतना ही खर्चा, ऐसी चीज को हम बोल देते हैं क्या, ऐसी चीज को हम यहाँ पे बैलेंस्ड बजट बोल देते हैं। I hope this make sense to everyone. ठीक है, क्लियर है ये बात। अब आप लोग मुझे ये बताओ कि सर इंडिया में क्या होता है, क्या इंडिया में हम खूब पैसा कमाते हैं और खर्चा कम करते हैं, क्या आप दोनों बराबर हैं, या फिर हम कमाई कम करते हैं और खर्चा ज्यादा करते हैं? सोचो एक बार, दस सेकंड सोचो, बताओ मुझे। आंसर बहुत ही सिंपल है, हम ये वाला बजट है, डेफिसिट बजट। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों, हमारे यहाँ कमाई कम है और खर्चा ज्यादा है? हाँ जी बिल्कुल, होना ही पड़ेगा इंडिया में अभी के लिए। ऐसा क्यों सर? अरे मुझे बताओ यार, सरकार कमा कहाँ से रही है? अभी सारे देखें ना कि सरकार टैक्सेस वगैरह से कमाती है और कुछ कुछ तरीके देखे हमने कमाने के, सरकार अपने कंपनीज बेचती है, पीएसयू वगैरह, उससे पैसा कमाती है। खर्चे भी तो बहुत सारे हैं, सरकार इतनी सारी स्कीमें चलाती हैं, कहाँ से पैसा आ रहा है? अरे इतने सारे हमें हेल्थ अपनी इंप्रूव करनी है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना हमारी चलती है, एजुकेशन के लिए हमें इतने सारे हमें स्कूल्स बनाने पड़ते हैं, उन स्कूलों को मॉडिफाई करना पड़ता है, उनको बेहतर बनाना पड़ता है, अच्छी अच्छी सुविधाएं देनी है। देश में इतनी ज्यादा गरीबी अभी भी है, उस गरीबी को भी कम करना है, हमें मनरेगा भी चलानी है, बहुत सारी स्कीमें चलानी है। जब इतना सारा कुछ करना है, हमें इतने सारे खर्चे करने पड़ रहे हैं सरकार को, सरकार के मुलाजिम इतने सारे हैं, उनको सैलरी देनी है, उनको पेंशन देनी है, कोई आसान बात थोड़ी है। तो एक्चुअल में भारत में क्या होता है, भारत में हमें एक घाटे वाला बजट देखने को मिलता है, जहां पर कमाई हमारी उतनी नहीं होती पर खर्चे हमारे ज्यादा हैं। और भारत जैसी कंट्री को ना ये जरूरत भी है। ऐसा नहीं हम कर सकते कि मान लो यार कि आप सोचो कि यार सर हमें डेफिसिट बजट पसंद नहीं है, हम बैलेंस बना देते हैं, पर वो अपने आप में बहुत गलत हो जाएगा। अरे देश में बेरोजगारी कम करनी है तो उसके लिए सरकार को खर्च करना पड़ेगा। Are you getting the point? तो इंडिया को अभी डेफिसिट बजट ही इंडिया का काफी टाइम तक चलेगा। एक सर्टेन टाइम के बाद जब हम बेहतर हो जाएंगे, मे बी उस टाइम के ऊपर हम कर सकते हैं, पर अभी डेफिसिट बजट भारत की एक जरूरत है, क्योंकि इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है। यहां पर सरकार को खर्च करना पड़ता है ताकि लोगों की जिंदगियां बेहतर हो, लोगों की जिंदगी सुधरे। अगर वो नहीं होगा तो दिक्कत आएगी। I hope all this terminologies are pretty clear to everyone.
ठीक है सर, अब बात अगर घाटे की हो ही रही है तो घाटा भी कोई एक तरह का नहीं होता, घाटे भी अलग अलग तरह के होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे समझना इस मुद्दे को, देखो एक पहले पढ़ेंगे रेवेन्यू डेफिसिट। हाँ ठीक है, देखो एक था हमने पढ़ा ना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, बिल्कुल पढ़ा सर। अगर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में से हम रेवेन्यू रिसिप्ट अगर ये माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास बनेगा रेवेन्यू डेफिसिट। समझे इस बात को क्या मैंने बोला, रेवेन्यू वाले कंपोनेंट का जो एक्सपेंडिचर है, खर्चा है, उसमें से रेवेन्यू रिसिप्ट को अगर हम माइनस कर देंगे तो बन जाता है रेवेन्यू डेफिसिट। डेफिसिट का मतलब हो गया घाटा, कि रेवेन्यू वाले सेक्शन के ऊपर कितना हमें घाटा देखने को मिल रहा है, वो कैसे निकालेंगे, एक्सपेंडिचर माइनस रिसीट कर दो, कौन से वाले की, रेवेन्यू की। बहुत ही सिंपल चीज है ये तो सर, कोई मुश्किल वाली बात थी ही नहीं, ये तो बहुत आराम से हम समझ गए। चलो ये बात तो सर समझ आई कि रेवेन्यू डेफिसिट होता क्या है, पर मुझे एक चीज बताओ, क्या रेवेन्यू डेफिसिट एक अच्छी चीज है या खराब चीज है? सोचो एक बार, revenue deficit is a good thing और अ बैड थिंग? आप में से कुछ लोग बोलेंगे सर गुड भी हो सकता है, बैड भी हो सकता है, कुछ लोग दोनों लिख ले होंगे कि दोनों होगा। पर आप एक चीज सोचो, एक कम, एक कंपनी छोड़ो, एक फैमिली के हिसाब से सोचो, मान लो आपके परिवार की रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, एक परिवार के लिए रेवेन्यू डेफिसिट पता क्या होगा, आपके रेवेन्यू वाले खर्चे माइनस रेवेन्यू वाली इनकम। सोचो एक परिवार के हिसाब से कि एक परिवार कहां कहां पे पैसा खर्च करता है जहां पे एसेट लाइबिलिटी में चेंज ना आए। आप बोलोगे सर हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एक परिवार के लिए होगा, हम जो फल फ्रूट सब्जियां बिजली का बिल पानी का बिल ये सब भर रहे हैं ना, ये हमारे फैमिली के लिए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। और रेवेन्यू रिसीट क्या है, आपकी सैलरी, आपकी पूरी फैमिली जो पैसे कमा रही है सैलरीज के माध्यम से, उसको बोलेंगे। अगर मान लो आपके परिवार की सैलरी, ये सब खर्चे जो फल फ्रूट खरीदने के खर्चे, अगर इनको भी कवर नहीं कर पा रही, मतलब आपकी हालत बहुत खराब है। It is equal to saying कि आपको ना घर के खर्चे चलाने के लिए, घर के खर्चे मतलब जो आपके सब्जियां खरीदने के लिए, आपके रेंट पे करने के लिए आप उधार ले रहे हो, ये होता है रेवेन्यू डेफिसिट का मतलब। और यही चीज सरकार के लिए आप नोटिस करो कि सरकार को भाई अपने मुलाजिमों को सैलरी देनी है, पेंशन देनी है, उसके लिए सरकार को उधार लेना पड़ रहा है। क्या इससे बुरी बात कोई हो सकती है? नहीं हो सकती। आपको रोजमर्रा के खर्चे चलाने के लिए आपको उधार लेना पड़ रहा है, ये होता है रेवेन्यू डेफिसिट। इसीलिए बोला जाता है कि revenue deficit is really really bad. अगर मान लो कोई सरकार को ना इस चीज के लिए भी यहाँ पे अपने मुलाजिमों की सैलरी लेने के लिए अगर लोन लेना पड़ रहा है, तो ये दिखाता है कि सिचुएशन खराब है। समझ रहे हो? तो रेवेन्यू डेफिसिट एक बुरी चीज है, ये बात तो आप समझ गए। अब कैपिटल डेफिसिट वाली अगर हम बात करें तो वो फिर भी ठीक हो सकता है, क्योंकि वहां पर आप मान लो सड़कें बनाने के लिए, ब्रिजेस बनाने के लिए, कुछ और इससे एसेट बनाने के लिए आप यूज कर रहे हो ना, उसका फायदा लंबे समय के अंदर देखने को मिलता है। हाईवेज वगैरह बन रहे हैं ना, तो वो एक चीज अलग चीज है, पर रेवेन्यू डेफिसिट वाली चीज खराब रहती है, ये बात आप ध्यान में रखोगे। यहां मैंने बताया था डेफिसिट बजट खराब चीज नहीं है, क्योंकि हमें यहाँ पे रोजगार पैदा करने हैं तो उसके लिए डेफिसिट बजट होगा, पर रेवेन्यू डेफिसिट होना ये खराब चीज है। ठीक है।
तो यहाँ पर ना एक चीज जो अपनाई गई इसकी जगह, रेवेन्यू डेफिसिट की जगह, वो थी ईआरडी। क्या है सर ईआरडी? रेवेन्यू डेफिसिट के आगे हमने एक वर्ड यूज कर दिया जिसका नाम है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। क्या मतलब इस चीज का? देखो कई बार पता क्या होता है, कई बार मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ पैसा दिया, वो जो पैसा था वो एक्चुअली था वो रेवेन्यू वाला, पर उसको किसी सरकार ने, मान लो स्टेट गवर्नमेंट ने उससे कुछ ना कुछ कैपिटल बना लिया। तो आप नोटिस कर पा रहे हो कि हमें रेवेन्यू डेफिसिट तो पता लग गया, revenue expenditure minus revenue receipt, वो हमें पता लग गया, पर आप नोटिस कर पा रहे हो कई बार मान लो आपने कुछ ऐसा पैसा किसी कैपिटल को क्रिएट करने के लिए, किसी एसेट को क्रिएट करने के लिए लगा दिया जो दरअसल में क्या था, जो आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का पार्ट था। तो उस केस में वो वाली चीज को तो आप नहीं इंक्लूड करोगे ना रेवेन्यू डेफिसिट के अंदर, तो दरअसल में उसी का नाम बन गया इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। मान लो मैं केंद्र सरकार हूँ, केंद्र सरकार ने कुछ पैसा दिया था स्टेट गवर्नमेंट को, और स्टेट गवर्नमेंट ने वो पैसा कहाँ पे लगा दिया, किसी कैपिटल को क्रिएट करने के लिए। तो उस चीज को हटाने के लिए, उस चीज को, उस चीज के इफेक्ट को मिनिमाइज करने के लिए यहाँ पर हम दूसरा टर्म यूज करते हैं इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। ध्यान बस ये रखना है कि रेवेन्यू डेफिसिट में से आप क्या माइनस कर देते हो, आप कैपिटल मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से जो कैपिटल एसेट क्रिएट हुआ ना उसको माइनस कर दोगे। अब ये आपको सही पिक्चर दिखाएगा, ये आपको सही पिक्चर दिखाएगा कि एक्चुअल में आपका एक्चुअल रेवेन्यू डेफिसिट कितना है। Are you getting my point? दरअसल में हो पता क्या रहा था, सरकारों के ऊपर दबाव चल रहा था, किस बात का प्रेशर कि भाई रेवेन्यू डेफिसिट अपना खत्म करो, क्योंकि रेवेन्यू डेफिसिट अपने आप में खराब चीज है। पर सरकार ने नोटिस किया यार नहीं, रेवेन्यू डेफिसिट में कुछ ऐसा कंपोनेंट भी है जो है तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, पर उससे बनाए कैपिटल जा रहे हैं, वो तो खराब चीज नहीं ना है। तो वो खराब वाली चीज को, मतलब जो सही वाली चीज थी उसको हटाने के लिए, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो कैपिटल एसेट को क्रिएट करने के लिए यूज किया जाता है उसको हटाने के लिए हमने रेवेन्यू डेफिसिट में से वो माइनस कर दिया, and it effectively becomes ERD, effective revenue deficit. I hope this is clear. तो सरकार की अब कोशिश ये रहती है कि भाई इसको मत जीरो करो, मतलब अगर इसको नहीं जीरो होता कोई दिक्कत नहीं, हमें कोशिश करनी चाहिए इसको जीरो करने की, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट की, क्योंकि वो वाला कंपोनेंट जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का था उससे अगर कैपिटल बन रहा है वो एक अच्छी चीज है। तो उसको मतलब, तो इस ओवरऑल को जीरो करने के बजाय अगर हम यहाँ पे फोकस कर लेंगे ना तो बढ़िया रहेगा। चलो ठीक है सर, बहुत बढ़िया, ये बात तो समझ आई। अब दो चीजें समझ आ गई, रेवेन्यू डेफिसिट भी, ईआरडी भी समझ आ गया। एक टर्म जो यूज होती है होती है ग्रॉस fiscal deficit. ये बहुत ही सिंपल सी चीज है, बहुत ही सिंपल सी चीज है। जैसे इसी बात को समझना, मैंने बोला आपको कि भाई आपकी कमाई थी पांच सौ रुपए, ठीक है ना, ये आपकी कमाई थी पांच सौ रुपए और आपका खर्चा है छह सौ रुपए, पांच सौ प्लस सौ, ठीक है। अब ये जो है ये क्या है, ये पांच सौ रुपया टोटल था, जो आपका टोटल क्या था, टोटल आपकी इनकम, और आपका एक्सपेंडिचर था छह सौ रुपए। तो इसी चीज को हम बोल देंगे ग्रॉस fiscal deficit. ये आपका खर्चा छह सौ रुपए का है, आपका टोटल इनकम है पांच सौ रुपए, तो जो आपका सौ रुपए आया वही तो आपका घाटा है। ये होता है gross fiscal deficit. Are you getting the point? अब आप में से लोग पूछेंगे, जैसे मैंने अभी बताया भी वैसे ऑल दो, तो पांच सौ रुपए आपकी कमाई थी, छह सौ रुपए आपका खर्चा था, तो ये सौ रुपए एक्स्ट्रा कहाँ से आया? बहुत ही सिंपल सी चीज है, ये एक्स्ट्रा पैसा कहीं से नहीं बल्कि आपने उधारी से लिया है। तो दरअसल में ना अगर मैं ये कह दूँ कि gross fiscal deficit is equal to borrowings, वो भी सेम ही बात है।
Are you getting this point? ठीक है, तो ये पॉइंट्स भी हमें समझ आ गए। तो ग्रॉस fiscal deficit चाहे वो ये लिखे total expenditure minus total income, या फिर आपका बोरोइंग्स लिखे, वो भी सेम ही बात है। ठीक है सर, ये बात तो समझ आई, पर ये नीचे वाली चीज क्या है, मैं आपको इसको थोड़ा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे समझना इस मुद्दे को। जैसे मान लो ए, एक एग्जांपल समझना, मान लो ना मैंने कहा क्या, हाँ मैंने क्या कहा, मैंने कहा लोन, सरकार ने मान लो लोन लिया कहीं से, क्या लिया, सरकार ने कहीं से लोन लिया, मान लो किसी पार्टी से मैं लोन ले रहा हूं। अब लोन क्या है, आप बोलोगे सर लोन लिया, लोन लिया मतलब पैसा सरकार की जेब में आया, तो no doubt it is a receipt. पैसा सरकार की जेब में आ रहा है तो रिसीट तो है। कैसी रिसीट है, क्या इससे एसेट लायबिलिटी में कोई इंपैक्ट आया? हाँ बिल्कुल आया, मेरे ऊपर सरकार के ऊपर एक लायबिलिटी बन गई इस पैसे को रिटर्न करने की, तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगा, ये सर हो जाएगा कैपिटल रिसीट। सही बात है, कैपिटल रिसीट है, इसमें कोई डाउट की बात तो है नहीं। पर आप एक चीज नोटिस करो, सरकार ने मान लो एक लाख का लोन लिया, तो क्या मैं ये कह दूं कि यार ये सरकार की इनकम है? अब आप बोलोगे नहीं सर इनकम थोड़ी कह सकते हैं इसको, इनकम कहना तो गलत चीज हो जाएगी। इट इज लाइक सेइंग कि भाई मेरी सैलरी जहां मैं काम करता हूं एक लाख रुपए कमाता हूं महीने का, और मैंने लोन ले लिया पांच लाख का, तो मेरी सैलरी छह लाख होगी। ये सेंस बनती है इस बात की? फिर तो आप लोन लेते रहो लेते रहो लेते रहो, आपको आ, आपकी इनकम करोड़ों में हो जाएगी। Are you getting the point? ये लोन को हम इनकम नहीं कह सकते। हाँ पैसा आ रहा है, रिसीट है आपका, कैपिटल रिसीट है, ये बात में कोई डाउट नहीं है, पर इसको इनकम कह देना ये तो गलत बात हुई ना। और दरअसल में अगर आपको ये वाली स्लाइड याद हो जो अभी हमने पीछे मैंने डिस्कस करी, तो यहां पर मैंने आपको एक चीज बताई थी कि यहां पर ना जो लोन होता है उसको बोलेंगे हम डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट। क्या बोलेंगे? डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट। ये क्या हो जाता है? लोन वाली चीज। और इसके अलावा जो चीजें बन जाती हैं उनको बोल देते हैं हम non debt creating capital receipt. समझ गए क्यों? क्योंकि जो लोन वाली चीज है भाई ये आपकी कमाई नहीं है, this is not an income, इसको आप कमाई थोड़ी कह दोगे, ठीक है। तो एक्चुअल में होता पता क्या है दरअसल में ना, अगर मैं एक बात करूं आपको, अगर मैं आपको ये बात बताऊं, जैसे आपके कैपिटल रिसीट में आपके दो हिस्से हो सकते हैं, जैसे मतलब कैपिटल के अंदर आपके दो कंपोनेंट्स होते हैं ना, एक हो गया आपका कैपिटल रिसीट, एक हो गया आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर। रिसीट्स के अंदर भी आपके दो हिस्से मैंने कर दिए, डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट जिसको मैंने लोन बोल दिया, और एक हो गया आपका इसको छोड़ के non debt creating capital receipt. बाकी कैपिटल एक्सपेंडिचर तो आपको पता ही है। तो होता पता क्या है, जब मैं लिखता हूं gross fiscal deficit, gross fiscal deficit लिखता हूं ना, तो यहां पर मैं लिखता हूं total expenditure minus total income. अब जब मैं लिखूंगा टोटल एक्सपेंडिचर, यहां पर क्या आएगा, आप बोलोगे सर एक्सपेंडिचर एक तो कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया और एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो गया, ये तो किसी को डाउट होना ही नहीं चाहिए। इनकम की जब मैं बात करूंगा तो इनकम के अंदर एक तो आपका रेवेन्यू रिसीट हो गया, ये आपकी इनकम है, और दूसरी इनकम क्या आएगी, आप बोलोगे सिर्फ और सिर्फ ये वाली, इसको हम यहां पे इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अगर आपको यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, non debt creating capital receipt. तो दरअसल में ग्रॉस fiscal deficit का तीसरा फॉर्मूला क्या बन गया, capital expenditure plus revenue expenditure, मतलब total expenditure minus revenue receipt plus non debt creating capital receipt. ये फॉर्मूला भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि कैसे ये फॉर्मूला आया है। तो ग्रॉस fiscal deficit के कॉरस्पॉन्डिंग वो आपको पहली चीज लिखे, दूसरी लिखे, तीसरी लिखे, तीनों के ऊपर आपकी क्लैरिटी होनी चाहिए। क्या है फॉर्मूला पहला, total expenditure minus total income. इसी को आप खोल दोगे ना, एक्सपेंडिचर बन जाएगा capital expenditure plus revenue expenditure, और टोटल इनकम के अंदर एक तो आपका रेवेन्यू रिसीट आ गया और दूसरा क्या आ गया, नॉन डेट वाला कैपिटल क्रिएटिंग रिसीट। डेट वाले को नहीं लेना क्योंकि वो आपकी कमाई नहीं है। और मैंने आपको ये भी समझा दिया कि ग्रॉस fiscal deficit क्या होता है, घाटा। घाटे को पूरा कैसे करोगे, उतना पैसा उधार लेके। तो अगर मैं ये कहूँ कि ग्रॉस fiscal deficit बोरोइंग के इक्वल होता है, हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल होता है। क्लियर है ये बात? ठीक है। तो सर ये भी समझ आ गया, ये भी समझ आ गया, ये तीनों चीजें भी समझ आ गई। एक चीज और बची है, that is known as primary deficit. अब ये क्या मुद्दा है सर प्राइमरी डेफिसिट का, ये क्या मुद्दा है सर प्राइमरी डेफिसिट का? देखो प्राइमरी डेफिसिट का मुद्दा भी बहुत आसान है, प्राइमरी डेफिसिट का मुद्दा भी बहुत आसान है। क्या चीज होती है सर प्राइमरी डेफिसिट, समझना इस मुद्दे को भी। देखो एक्चुअल में मान लो आपको मैं आज फाइनेंस मिनिस्टर बना दूँ या आप लेट्स पे आपको मैं प्राइम मिनिस्टर बना दूँ, ठीक है, मान लो, मानने में क्या जाता है, मान लो बन गया आप आज के दिन, ठीक है। अब हुआ पता क्या, आपके पास कुछ पैसा आया, मान लो लेट्स से आपके पास सौ रुपए आए। अब आप बड़े खुश हुए यार, सौ रुपया मिल गया, टैक्सेस वैक्सेस के माध्यम से सौ रुपया आपके पास आ गया। अब आपने सोचा यार सौ रुपये को मैं बहुत सारी जगह खर्च कर दूँगा, स्कीम्स बढ़िया बढ़िया लाऊँगा, बेरोजगारी खत्म करूँगा, ऐसे आपके बहुत सारे दिमाग में प्लान्स थे, ठीक है। तो अच्छी बात है, आपको तो खुशी हो, हुई होगी ये सुन के। पर आपको पता सुन के दुख पता कब होगा, आपको रियलाइज होगा कि जैसे ही आप प्रधानमंत्री बने थे ना, आपके पहली बार थोड़ी बने हो यार, आपके पहली बार कोई फाइनेंस मिनिस्टर थोड़ी बने हो, आपसे पहले बहुत सारी सरकारें जा चुकी हैं, बिल्कुल जा चुकी हैं भाई, उन्होंने भी तो पैसा कुछ ना कुछ उधार में लिया होगा। हाँ बिल्कुल, बहुत पैसा उन्होंने उधार में लिया है। अब भाई आपकी पिछली सरकार ने उधार लिया है, मतलब जितनी भी सरकारें रही हैं सबने उधार लिया है, वो वापस करने की जिम्मेदारी किसकी है? अरे आपकी है, क्योंकि आप हो फाइनेंस मिनिस्टर, आप हो प्राइम मिनिस्टर, तो आपकी सरकार की जिम्मेदारी बनती है। तो आप रियलाइज करोगे अरे यार मेरे पास तो सौ रुपये आ रहा था, पर मेरी जेब से तीस रुपए तो ऑटोमेटिकली कट गया। क्यों कट गया? क्योंकि आपसे पिछली वाली सरकारों ने बहुत सारा लोन दिया हुआ है, उसको रिटर्न भी तो करना है, उसका यहाँ पे ईएमआई भी तो चुकानी है, समझे हो? तो एक्चुअल में आपके पास सौ रुपया नहीं है, एक्चुअल में आपके पास सत्तर रुपए ही है। अब आप थोड़े से उदास हो गए कि बस सत्तर रुपए ही है, हाँ जी। अब कल को ना आप अपनी परफॉर्मेंस इस हिसाब से दिखाने की कोशिश करोगे। अब आप ये थोड़ी बोलोगे कि यार मेरे पास सौ रुपए थे और देखो मैंने कितना कुछ कर दिया। आपके पास है ही नहीं सौ रुपए, आपके पास है ही सत्तर रुपए। तो दरअसल में ना जब मैं बात करता हूँ आपके प्राइमरी डेफिसिट की, तो प्राइमरी डेफिसिट पता क्यों यूज करते हैं? प्राइमरी डेफिसिट इसलिए यूज करते हैं ताकि जो करंट सरकार ने या करंट ईयर के अंदर कैसा परफॉर्म किया है उसको जानने के लिए। तो होता पता क्या है, जो भी fiscal deficit होता है उसमें से हम क्या माइनस करते हैं, interest payment from the earlier borrowings. जितना भी पैसा उधार लिया था उसके ऊपर जितना भी इंटरेस्ट पेमेंट हुआ उसको घटा देंगे। वो माइनस करने के बाद हमें पता लगेगा कि भाई आपका घाटा है कितना एक्चुअल में। मैंने एग्जांपल समझाया, वो इनकम के रिगार्डिंग था, बट यहाँ पे आप सोचो कि घाटा क्या है। हमें घाटा ये थोड़ी देखना है, ये तो ओवरऑल घाटा है सारी सरकारों का भी। अगर मुझे करंट सरकार के बारे में जानना है ना कि आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वो वाला हिस्सा इंटरेस्ट पेमेंट का घटाना पड़ेगा जो आपसे पिछले सरकारों ने लिया था, उसके जो इंटरेस्ट पेमेंट हो रही है उसको हटाने के बाद मुझे पता लगेगा कि आपने कैसा परफॉर्म किया, आपने देश के लिए कितना घाटा प्रोड्यूस किया है। Are you getting the point? तो ये होता है आपका प्राइमरी डेफिसिट। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज थी जो आपको समझ आनी चाहिए थी। I hope आपको सारी टर्मिनोलॉजीज समझ आ गई होंगी। अब टर्मिनोलॉजी समझ आ गई है तो थोड़ा सा प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, थोड़े क्वेश्चंस भी आपको अटेम्प्ट करने होंगे। और आप लोग ना कोशिश करना इनको कमेंट्स में आप मुझे बताओ, तो ठीक है मैं भी आपको करवा देता हूँ, बट मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये रहेगी कि एक बार पॉज करके कमेंट्स में आप लोग भी अपने आंसर देने की कोशिश करना। जैसे UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ है, एक ना 24 का क्वेश्चन मैंने डाला नहीं है, मैं आपको ना एक काम करूंगा, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल दूंगा उस क्वेश्चन को, ठीक है। जो मेरा टेलीग्राम चैनल है ऋषभ शर्मा सर पीडब्ल्यू, वहां पर जाकर आप कुछ और एमसीक्यूज मैं वहां पे डाल दूंगा economy के कॉरस्पॉन्डिंग ही, और भी कंटेंट यहाँ पे होता है, तो यहाँ पे टेलीग्राम पे जाके आप मेरे वो क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेना। जैसे ये क्वेश्चन है यहाँ पे हमारे सामने, यहाँ पर कह रहे हैं कि काफी सारा सर घाटे वाला बजट हमें देखने को मिल रहा है, सरकार के द्वारा क्या क्या एक्शंस लिए जाते हैं ताकि इस घाटे को, इस डेफिसिट को कम करें। घाटा खत्म करना है, अरे आपकी फैमिली में भी डेफिसिट होता है, कैसे आप अपना घाटा कम कर सकते हो? सिंपल सी चीज है, अगर आप अपना कमाई बढ़ा दो और खर्चे कम कर दो तो घाटा कम नहीं हो जाएगा? बिल्कुल। तो सरकार को क्या करना होगा, सरकार भी यही कर ले, कमाई के साधन बढ़ा ले और खर्चे कम कर दे। तो बस ये देखो, जैसे पहला कह रहा है कि भाई अपना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम कर दो, हाँ ठीक है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम कर दिया तो खर्चा कम हो गया सरकार का, खर्चा कम हो गया तो डेफिसिट कम हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कि भाई नई नई स्कीमें शुरू कर दो, अरे सरकार ने नई नई वेलफेयर स्कीम शुरू कर दी तो सरकार का खर्चा बढ़ जाएगा, खर्चा बढ़ाना नहीं है भाई, खर्चा कम करना है, तो ये गलत। तीसरा कह रहा है सब्सिडीज को रैशनलाइज कर दो, यस सब्सिडीज को रैशनलाइज करेंगे सरकार का खर्चा कम हो जाएगा, दिस इज करेक्ट। चौथा कह रहा है एक्सपेंडिंग इंडस्ट्री, नहीं ये बात इनकरेक्ट हो जाएगी, तो आपका सही जवाब क्या बनेगा, option number A one and three only will be the right answer. कुछ एक कॉन्सेप्ट और यहां पर कह रहा है कि भाई ये बताओ कि सरकार के कैपिटल बजट के अंदर क्या क्या आता है। अब मैंने आपको ना कैपिटल बजट वाला चीज चीख चीख कर बार बार बोली है, क्या मैंने बोला कि भाई अगर आपके एसेट या लाइबिलिटी में कुछ भी बदलाव आए तो वो आपका कैपिटल बजट के अंदर आएगा, यही बोला है। आओ फिर देखते हैं, यहां पर उसने कहा कि भाई आपने खर्चा किया किस चीज के ऊपर, एसेट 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 को एक्वायर करने के ऊपर। उसने खुद लिख दिया यार एसेट, कि एक एसेट को एक्वायर करने के ऊपर आपने खर्चा किया, तो क्या एसेट में चेंज आएगा? बिल्कुल आएगा, बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा कह रहा है कि मान लो फॉरेन गवर्नमेंट से आपने लोन लिया, आप किसी से लोन लेते हो तो आपके ऊपर लाइबिलिटी बनती है कि आप उस लोन को रिटर्न करोगे, तो भाई बिल्कुल लाइबिलिटी में चेंज यहाँ पे आएगा। उसी तरह से यहाँ पे कह रहा है कि लोन्स किसी को ग्रांट किए, यहाँ पर भी एसेट लाइबिलिटी बदलाव आ गया। लोन तो आपका एसेट लाइबिलिटी के साथ डील करता ही करता है। क्या इससे कुछ आसान हो सकता है? नहीं हो सकता। जरूरत पता क्या होती है कॉन्सेप्ट क्लियर करने की, टर्म्स का मतलब पता होगा ना, ये क्वेश्चन फट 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 करके सही हो जाएंगे आपके। और देख लेते हैं, यहाँ पूछ रहा है भाई इनडायरेक्ट टैक्सेस इनमें से कौन कौन से हैं। अब डायरेक्ट टैक्सेस वो होते हैं जहां पर पैसा मेरी जेब से ही कट रहा है और जिम्मेदारी मेरी ही है उसको जमा कराने की। इनडायरेक्ट टैक्स क्या था, जैसे जीएसटी क्या था वो कि जेब मेरी से कट रहा है पर जिम्मेदारी किसी और की है। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं लेट्स से वेल्थ टैक्स की या आपके कॉर्पोरेशन टैक्स की, कॉर्पोरेशन टैक्स क्या था, एक कंपनी के ऊपर टैक्स लग रहा है एंड कंपनी की ही जिम्मेदारी है, तो भाई ये तो डायरेक्ट टैक्स हो गया। उसी तरह से वेल्थ टैक्स भी क्या है, मेरी कमाई है, मेरे ऊपर ही टैक्स लग रहा है, मेरी ही जिम्मेदारी है, तो भाई ये भी डायरेक्ट टैक्स है। अब ये बाकी जो आपकी टू एंड फोर है कस्टमर एक्साइज, ये आपके इनडायरेक्ट हो जाते हैं, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट बन जाएगा। Are you getting this thing? अब थोड़ा जीएसटी की बात ज्यादा होती है, पुराना क्वेश्चन है, बट आपको आई होप ये मीनिंग समझ आ गया होगा। और देख लें एक ज्यादा क्वेश्चन। देखो यहाँ पर ना ये एक्चुअली में आपका पॉलिटी का क्वेश्चन है, पर आप जानते होंगे क्योंकि देखो बजट का मैं पासिंग भी आपको थोड़ा समझा दूंगा कभी और लेक्चर्स के अंदर। बट यहाँ पे पता क्या होता है कि जब मैं बात करता हूँ ना पैसे की बात, तो always remember money belongs to the public, money bill is the prerogative of Lok Sabha. ये बात आपको पता होनी चाहिए। अगर लोकसभा के पास ही सब कुछ होता है तो राज्यसभा के पास पावर्स बहुत ही मिनिमम होती हैं। राज्यसभा के अंदर प्रेजेंट जरूर होता है आपका बजट, राज्यसभा उसमें अमेंडमेंट्स भी बता सकती है, पर उन अमेंडमेंट्स को मानना बिल्कुल भी जरूरी नहीं होता। अगर जैसे फॉर एग्जांपल स्टेटमेंट वन को देखो, यहाँ पे स्टेटमेंट वन कह रहा है कि अगर मान लो राज्यसभा ने अमेंड कर दिया मनी बिल को, तो उस केस में क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लोकसभा अभी भी उस बिल के साथ आगे जा सकती है, उसका मन कर रहा है मानने को एक्सेप्ट, रिकमेंडेशन माने, नहीं मन करता मत माने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर इसका option number A will be the correct answer. Rajya Sabha में डिस्कशन जरूर होता है उसके रिगार्डिंग चीजों का, पर इट इज नॉट रिक्वायर्ड, उनकी रिकमेंडेशन को मानना कंपल्सरी नहीं होता। और यही एक और क्वेश्चन UPSC ने फिर से हमसे पूछ लिया। यहां पर देखो फॉर एग्जांपल अगर स्टेटमेंट वन को आप पढ़ोगे, यहां पर कह रहा है राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं है या रिजेक्ट करने की या अमेंड करने की, बिल्कुल राज्यसभा वोट भी नहीं कर सकती। पर आप एक बात नोटिस करो, यहां पर जो ऑप्शन नंबर थ्री लिखा हुआ है, यहां पर इसने वोटिंग की बात नहीं करी, यहां पर कह रहा है कि भाई वो डिस्कस भी नहीं कर सकते। अरे नहीं, डिस्कस तो कर ही सकते हैं ना, डिस्कस तो कर ही सकते हैं, उसके ऊपर वोटिंग नहीं कर सकते। आर यू गेटिंग इट? तो पॉइंट मतलब ये है कि राज्यसभा की पावर ऑलमोस्ट जीरो है, डिस्कशन कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको कुछ सुझाव है सुझाव दे दो, मानना ना मानना ये लोकसभा की बात है। गेटिंग द पॉइंट? तो काफी इजी क्वेश्चन यहां से हमें देखने को मिल जाते हैं। जीएसटी बेसिकली क्या है?
One nation one tax one market, ठीक है, साथ में आप यहाँ पे वन मार्केट भी इसके साथ लिख सकते हो। दरअसल में पहले क्या होता था ना, जीएसटी से पहले आप जानते होंगे कि अलग-अलग टैक्स, बहुत सारे टैक्सेस लगाए जाते थे। Plus at the same time जब आप एक स्टेट से दूसरी स्टेट जाते थे तब भी आपके टैक्सेस बहुत ज़्यादा बदलाव आ जाता था। तो पता ही नहीं लगता था यार एक ही देश है या अलग-अलग देश है, क्योंकि इतने सारे टैक्सेस की मल्टीप्लिसिटी हो रखी है। और जब मैं बात करता हूँ ना, यहाँ आपको समझना है, हम सारे टैक्सेस की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ बात कर रहे हैं किसकी, आपके इनडायरेक्ट टैक्स की। इनडायरेक्ट टैक्स बेसिकली वही होता है जहाँ पर हम नोटिस करते हैं कि जहाँ पर हम नोटिस करते हैं कि हमारा जो टैक्स इंसिडेंस होता है और टैक्स का जो बर्डन होता है वो अलग-अलग पर्सन पे होता है। जैसे अगर मैं बात करूँ डायरेक्ट टैक्स, तो आप जानते ही होंगे कि जैसे मेरा इनकम टैक्स है, मेरा इनकम टैक्स है या फिर एक कंपनी का कॉर्पोरेशन टैक्स है, तो पैसा कटेगा भी मेरी जेब से ही, plus at the same time उस टैक्स को भरने की जिम्मेदारी भी मेरी ही है। ऐसी चीज को हम बोलते थे direct tax. On the contrary, अगर मान लीजिए मैं किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाता हूं, तो आप जानते होंगे कि जो रेस्टोरेंट में मैंने खाना खाने गया तो वहाँ पर भी टैक्स लगा। वो टैक्स कट तो मेरी जेब से रहा है, पैसा तो मैं पे कर रहा हूँ उस चीज के लिए, पर इन दी एंड वो जिम्मेदारी किसकी है सरकार को सबमिट करने की, वो आपके दुकानदार की है। तो जिम्मेदारी किसी और की, कट पैसा किसी और की जेब से रहा है। और एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जैसे आप लोगों ने कई बार किसी आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट का मान लो कोर्स खरीदते हो, जैसे आपने मान लो पीडब्ल्यू का ही कोई कोर्स खरीदा, तो देखो आपके ऊपर भी जीएसटी लगा, बिल्कुल जीएसटी किसने पे किया, आपने पे किया, पर वो सरकार को जिम्मेदारी जमा कराने की किसकी है, वो हमारी है। अलग-अलग हो गए ना हम लोग, ठीक है। तो इस तरह से इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है, बर्डन और जो इंसिडेंस होता है, बेसिकली कहने का अर्थ यह है कि पैसा कटना किसी और की जेब से और पैसे को जमा करने की जिम्मेदारी किसी और की, ऐसी चीज को बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। तो दरअसल में इनडायरेक्ट टैक्स भारत में अलग-अलग तरह के थे, उसी चीज को यहाँ पर क्लब करके one nation one tax one market लाने की कोशिश करी गई यूजिंग जीएसटी, राइट। अब एक कॉमन मार्केट बनाने की कोशिश करेगी, जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर ये एक मल्टी स्टेज आपका डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स आपको देखने को मिल जाता है। मल्टी स्टेज का अर्थ क्या होता है कि जैसे अलग-अलग स्टेजेस होती हैं, चाहे आपका मैन्युफैक्चरर हो गया, आपका होलसेलर हो गया, आपका रिटेलर हो गया, आपका कंज्यूमर लेवल, तो जो अलग-अलग लेवल्स है ना, यहाँ पे अलग-अलग स्टेजेस के ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर यहाँ पे टैक्स लगाया जाता है। एंड ये लगता है डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। ध्यान रखना, this is not a source based tax but a destination based tax. Plus जो जो वैल्यू एडिशन होता है उसके ऊपर यहाँ पे टैक्स लगता है। प्लस यहाँ पर कैस्केडिंग इफेक्ट को हटा दिया जाता है। कैसे? देखो कई बार पता क्या होता है, मान लो आपने मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। मान लो आपने ये घड़ी किसी से खरीदी या घड़ी किसी ने मैन्युफैक्चर करी तो उसने कुछ टैक्स दिया, फिर आप इसको आगे किसी को और बेचोगे, लेट से आप एक होलसेलर हो तो आप भी टैक्स दोगे। तो अगर तो जो ऑलरेडी टैक्स पे किया जा चुका है उसके ऊपर भी आपके ऊपर टैक्स लग रहा है, इस चीज को बोलते हैं कास्केडिंग इफेक्ट। सिंपल सा अगर मैं बताऊं, जो आपका टैक्स ऑन टैक्स अगर होता है ना, आप टैक्स के ऊपर टैक्स दे रहे हो, उसको बोलते हैं कास्केडिंग इफेक्ट। पर यहां पर अगर मैं बात करूं जीएसटी के अंदर, यहां पर बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। कास्केडिंग इफेक्ट को यहाँ पे हटाया जाता है, यानी कि जिस चीज के ऊपर आप ऑलरेडी टैक्स पे कर चुके हो उसके ऊपर आपको टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। अब एक्चुअल में ना अगर एक मुद्दा आपका, आपका जीएस पेपर टू जो आपका पॉलिटी वाला सेक्शन होता है वहां से भी UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है, क्योंकि आप अपने जीएस पेपर टू मेंस का सिलेबस देखेंगे ना, वहां पर भी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करी गई है। तो दरअसल में ये सब जो चीजें होती हैं जो आपकी जीएसटी काउंसिल में अभी आपसे डिस्कस करूंगा, वो भी आपका एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का ही एग्जाम्पल है। दरअसल में अगर मैं आपसे डिस्कस करूं ना, तो आप जानते होंगे पॉलिटी के अंदर आपने पढ़ा होगा कि आर्टिकल 368 के अंदर आपने अगर अमेंडमेंट करना होता है तो देखो अमेंडमेंट आप कर सकते हो, बिल्कुल ठीक बात है, पर जब मैं बात करता हूं, जैसे अब हम जीएसटी की बात कर रहे हैं, तो जीएसटी में क्या हुआ, कहीं ना कहीं जो आपके राज्य सरकारें थी या आपके राज्यों की पावर थी आपके किसी चीज को टैक्स करने की, वो टैक्स की पावर छीन ली गई एक तरह से, उनसे ले ली गई रादर I should say, है ना। तो ऐसे केस में अंदर आप जानते हो कि इसमें संविधान को फिर अमेंड करना पड़ा, बिल्कुल ठीक बात है। तो आर्टिकल 368 के अंदर एक तो आपका जो, अ, अमेंडमेंट आपका पार्लियामेंट के माध्यम से किया गया, two third member present at voting and अपने आप पे एब्सोल्यूट मेजोरिटी हो, एक तो वो वाली कंडीशन हो गया जो आप पॉलिटी में पढ़ते ही हो। Plus at the same time यहाँ पर क्योंकि आपके फेडरलिज्म के ऊपर एक चेंज लाया गया है, तो यहाँ पर हाफ ऑफ द स्टेट्स ने रेटिफाई भी किया, कम से कम आधी स्टेट्स को रेटिफाई करना पड़ता है, तब जब ये आपका फेडरल प्रोविजन होता है तब आर्टिकल 368 के अंदर आप ऐसे अमेंड कर सकते हो। तो दरअसल में जब मैं बात करता हूँ ना जीएसटी काउंसिल बनाने की या जीएसटी लाने की, दरअसल में वो अमेंडमेंट आपका आर्टिकल 368 के इसी तरह से हुआ था। एक्चुअल में ना UPSC ने एक बार सवाल भी पूछ लिया था economy के अंदर ही, वहां पर उन्होंने पूछा था हंड्रेड फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से क्या क्या पॉइंटर्स निकल के आए। अब देखो यार, जो आपके लेटेस्ट अमेंडमेंट्स हुए होते हैं ना, थोड़ा सा आपको आइडिया होना पड़ेगा। वहां पे मेंशन नहीं था कि जीएसटी आया तो उससे क्या क्या फायदा हुआ, उन्होंने डायरेक्टली मेंशन किया था कि एक सौ एकवां जो हंड्रेड फर्स्ट आपका अमेंडमेंट था उसके माध्यम से क्या क्या चीजें आई। तो आपको आइडिया होना चाहिए कि यार हंड्रेड फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दरअसल में आपकी जीएसटी ही की ही बात करता है। तो ये तो एक बेसिक आइडिया हो गया। अब आपके दिमाग में एक सवाल और आएगा।
कि सर अच्छा कैसे, जैसे मैंने आपको बता दिया हंड्रेड फ़र्स्ट अमेंडमेंट हो गया, बाकी इसमें आपका अलग अलग स्लैब्स होते हैं, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, ये स्लैब्स होती हैं, ठीक है। उसी तरह से आपका जीएसटी होता है, आपका सेंट्रल जीएसटी होता है, आपका एसजीएसटी होता है, स्टेट जीएसटी और आपका इंटीग्रेटेड जीएसटी होता है। ये सब चीजें हमने पढ़ी हुई हैं प्रीलिम्स के अंदर, जस्ट मैं आपको क्विकली रिवाइज करवा रहा हूँ। अब एक जो सवाल बन सकता है या ऑलरेडी बना भी है वो ये है कि कौन-कौन से टैक्सेस थे जो यहाँ पर सबस्यूम किए गए हैं अंडर जीएसटी। मैंने बोला ना कि जीएसटी ने कोशिश क्या थी, one nation one tax one market. तो कौन-कौन से टैक्स इसके अंदर सबस्यूम कर लिए गए, ये हमें जानना अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो एक्चुअल में ना जीएसटी के अंदर कुछ सेंट्रल टैक्सेस भी एंड आपके स्टेट लेवल वाले भी, दोनों को ही सबस्यूम किया गया। आप यहाँ पे इसकी एक कंप्लीट लिस्ट देख पा रहे हो। जैसे अगर मैं बात करूँ सेंट्रल लेवल की तो आप नोटिस कर पाओगे जैसे आपका central excise duty, additional excise duty, service tax, additional custom duty, आपका special additional duty of customs. ये कुछ एग्जांपल्स हैं। आपको लिस्ट तो बहुत लंबी है, आप सब कुछ तो याद नहीं रख पाओगे। आप चार पाँच एग्जांपल सेंट्रल लेवल के याद रखो और उसी तरह से आप चार पाँच एग्जांपल यहाँ पे स्टेट लेवल आप टैक्सेस को याद रख सकते हो, ताकि आपके पास आंसर्स में कोट करने के लिए कुछ एग्जांपल्स हो। जैसे यहाँ पर स्टेट लेवल वैल्यू एडेड आपका टैक्स या सेल्स टैक्स आ गया, एंटरटेनमेंट टैक्स आ गया, आपका ऑक्ट्राई हो गया, एंट्री टैक्स हो गया, परचेज टैक्स, लग्जरी टैक्स हो गया, लॉटरी गैम्बलिंग और बेटिंग के ऊपर टैक्सेस हो गया। अब देखो यार, इन चीजों के बारे में पढ़ने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि अब रिडंडेंट हो गए, अब ये खत्म हो चुके हैं टैक्सेस। पहले होते थे, उसकी जगह जीएसटी आ गया, तो हमें इनके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी लाने की जरूरत नहीं है कि इसका अर्थ क्या होता है। हालाँकि मीनिंग से क्लियर हो रहा होगा आपको काफी हद तक, बस उतना जान लेना काफी है, क्योंकि आपसे नहीं पूछेगा वो कि इस टैक्स का मतलब बताओ, उस टैक्स का मतलब बताओ, क्योंकि अब तो जीएसटी है इतने सालों से, छह सात साल से जीएसटी चल रहा है, तो हमें जीएसटी ही पूछेगा वो। पर एक बेसिक आइडिया मिल गया कि हाँ, किन टैक्सेस को हटाकर हमारे सामने जीएसटी आता है। अब एक बात आपको छोटी सी और ध्यान में रखनी है कि देखो यार, हमने बोल तो दिया, क्या बोल दिया हमने, हमने बोल तो दिया वन नेशन वन टैक्स, है ना, जीएसटी को यही बोला। पर वो आपसे सवाल ये भी कर सकता है क्या वाकई में ये वन नेशन वन टैक्स है? उस केस में ना थोड़ा सा क्रिटिकली आपको सोचना पड़ेगा। जैसे अगर मैं बोलता हूँ एक देश एक टैक्स, क्या ऐसा है? पहली बात तो आप ना ऊपर से सोचो, आप बोलोगे सर डायरेक्ट टैक्स अलग होता है, इनडायरेक्ट टैक्स अलग होता है, तो पहली बात तो वन नेशन वन टैक्स तो नहीं है, चलो ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स भी है इनडायरेक्ट टैक्स भी है, चलो ठीक है इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आ जाते हैं। अब इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर भी ना बहुत सारी एक्सेप्शंस आपको देखने को मिल जाती हैं, ऐसा नहीं है कि सब कुछ आ चुका है जीएसटी के अंदर। अरे आपका पेट्रोल वगैरह आप लोग देख लो, नहीं है। अल्कोहल को देख लो, नहीं है जीएसटी के अंदर। तभी तो आप नोटिस करते हो ना यार कि यहाँ पे कोई सामान अलग रेट में बिक रहा है, गोवा में अलग चीज चल रही है, आपके कर्नाटका में अलग है सिस्टम, दिल्ली में सिस्टम अलग है। तेल की बात कर लो, तेल का भी सेम सिस्टम है।
अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग टैक्सेस वहां पे चल रहे हैं, क्योंकि वो जीएसटी के अंतर्गत है ही नहीं। Are you getting my point? तो दरअसल में क्या होता है ना, यहाँ पर ना जो स्टेट्स हैं यार, स्टेट्स को ना बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू मिलता है, चाहे मैं बात करूं अल्कोहल से, चाहे मैं बात करूं आपके फ्यूल से, वहां पर स्टेट्स आपके अच्छा खासा टैक्स लगाते हैं जिसके माध्यम से उनकी अच्छी खासी कमाई होती है। तो दरअसल में ये सब चीजें, कुछ और एग्जांपल्स भी आपके सामने हैं आपका, जैसे एविएशन टर्बाइन फ्यूल हो गया, एटीएफ जिसको हम बोलते हैं, वो भी जीएसटी के अंदर नहीं आता। तो इस तरह से कुछ एक एक्सेप्शंस भी हैं जहां पर जीएसटी कुछ चीजों को अप्लीकेबल नहीं होता, ये बात भी आपको ध्यान रखनी चाहिए। फिर देखो बात करें अगर फेडरलिज्म के साथ वो जीएस टू के साथ लिंक करके आपका सवाल पूछना चाह रहा है तो वो ये पूछ सकता है कि जीएसटी काउंसिल के फैसले कैसे लिए जाते हैं। दरअसल में जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये जो सब चीजें मैं बात कर रहा था ना कि यार कितने परसेंट स्लैब होनी चाहिए, पांच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह, अट्ठाईस, राइट, किस प्रोडक्ट को जीएसटी में लाना है, किसको नहीं लाना, कौन तय करता है, ये तय करने की जिम्मेदारी आपकी जीएसटी काउंसिल की ही है। अब जीएसटी काउंसिल में एक तो आपके जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर हो गए वो इसके चेयरपर्सन होते हैं, उनके साथ ही साथ जो union minister of state finance होते हैं वो भी यहाँ पर हमें यूनियन की साइड से देखने को मिल जाएंगे। एंड क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तरह की बॉडी है, तो यहाँ पर आपके सेंट्रल गवर्नमेंट से तो रोल आएगा ही आएगा, plus at the same time आपके जो स्टेट्स हैं, आपके यूनियन टेरिटरीज हैं, उनका भी रोल आपको देखने को मिल जाएगा। वो कैसे कि जो यहाँ पर मेंबर्स होते हैं ना, तो हर स्टेट अपने यहाँ पे जो भी उनका minister in charge of finance या taxation का है वो इसका मेंबर बन सकता है। तो स्टेट्स का भी कंट्रीब्यूशन है, स्टेट्स का भी रोल है जीएसटी काउंसिल के अंदर, सेंटर का भी रोल है। ये डिसाइड करना कि जीएसटी कितना होगा, कितना नहीं होगा, कौन सा प्रोडक्ट आएगा उसके अंदर, कौन सा नहीं आएगा, ये सब मिलकर तय करते हैं। ऐसा नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट खुद अपनी मर्जी से करे जा रही है, नहीं, इसीलिए इसको कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के लिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल माना गया है। अब एक्चुअल में और इंटरेस्टिंग बात इसकी ना वोटिंग पावर से बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आती है। एक्चुअल में मान लो कोई फैसला लेना है कि कितना होना चाहिए, वहां पर ऐसा नहीं है कि सब लोगों को सहमति आनी चाहिए, पर इतना जरूर है कि 75% जो होना चाहिए ना, ठीक है, 75% हमारे पास होना ही चाहिए डिसीजन लेने के लिए, मेजॉरिटी थ्री फोर्थ मेजॉरिटी चाहिए। पर ये थ्री फोर्थ मेजॉरिटी ऐसा नहीं है कि अकेला सेंटर ले लेगा या अकेला स्टेट्स के माध्यम से आ जाएगी। पता है क्यों? क्योंकि यहां पर जो वोटिंग पावर है ना, उसमें आप नोटिस करोगे सेंटर के पास वोटिंग पावर है वन थर्ड यानी कि तैतीस प्रतिशत। उसी तरह से अगर मैं बात करूं स्टेट्स की, स्टेट्स की वोटिंग पावर है आपकी टू थर्ड यानी कि छियासठ परसेंट। चाहिए कितना? सेवेंटी फाइव परसेंट। तो यानी कि ना सेंटर को स्टेट्स के साथ मिलजुल कर ही काम करना पड़ेगा, तभी जाकर हम ये जो बात कर रहे थे सेवेंटी फाइव परसेंट मेजोरिटी की, वो तभी आ पाएगी। प्लस पचास परसेंट कोरम भी चाहिए होता है टोटल मेंबरशिप का। तो एक तरह से बहुत अच्छी एक फेडरल बॉडी हमारे सामने देखने को मिल जाती है, जो कि क्या करती है, जो कि ये कुछ फैसले लेती है कि रिकमेंडेशन देना यूनियन को, स्टेट को कि क्या होना चाहिए जीएसटी किसी चीज के ऊपर, अलग-अलग स्लैब्स को यहाँ पे डिसाइड करना, ये इसी का काम बन जाता है।
तो देखो यार, कई बार ना <clears throat> क्या होता है, कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्टली आ जाते हैं, अच्छी बात है, अगर डायरेक्टली आ गया तो बहुत अच्छी बात है, पर कई बार जी एस टू के अंदर या जी एस थ्री के अंदर कुछ क्वेश्चन इनडायरेक्ट आते हैं। जैसे UPSC ने मल्टीपल टाइम फेडरलिज्म के ऊपर तो क्वेश्चन पूछता ही है जी एस टू के अंदर, इसमें कोई डाउट की बात है ही नहीं। वहां पर आपके पास अपॉर्चुनिटी आती है कि आप उस आंसर को अपना एक अच्छे एग्जाम्पल के साथ या वैल्यू एडिशन कर पाओ, तो वहां पर आप बहुत आराम से जीएसटी काउंसिल को यूज कर सकते हो। Are you getting my point? कई बार ना ये मत सोचा करो कि यार मैं ये पढ़ के गया था, ये डायरेक्ट क्वेश्चन तो पूछा नहीं गया। आपका ना देखो कंटेंट ऐसा नहीं होता कि हर किसी ने हर चीज पढ़ी होती है, that is that is not possible in mains, क्योंकि इतना सारा सिलेबस है, हर चीज तो हम नहीं कवर कर पाएंगे। चलो सिलेबस कवर कर भी लिया तब भी जो क्वेश्चन UPSC पूछेगा, कुछ एक क्वेश्चन तो हमारे पढ़े हुए से बाहर से आएंगे ही आएंगे। उस समय के ऊपर आपके दिमाग में जो भी कंटेंट है आप उसको कैसे यूज कर पाते हो अपने आंसर के अंदर, वो डिटरमिन करता है कि आप कितना अच्छा स्कोर करोगे। ये मत सोचो कि यार मैं जो पढ़ के आया था उसमें सिर्फ इतने ही क्वेश्चन आए, ये क्वेश्चन तो आया ही नहीं उस पेपर के अंदर। हाँ ठीक है, ये चीज होती है, पर जो आपने पढ़ा हुआ है क्या आप उसको किसी तरह से उसको अंदर यूटिलाइज कर सकते हो? अगर ये वाली स्किल आपको आती है ना, तो आप, आप नोटिस करोगे आपके मार्क्स मेंस में अपने आप अच्छे आएंगे। ठीक है ना, कंटेंट सबके पास लिमिटेड ही होता है, उस कंटेंट को आप किस तरह से यूटिलाइज करते हो अपने आंसर के अंदर, वो डिटरमिन करता है कि आप बाकियों से बढ़िया कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। तो ये बात बिल्कुल ध्यान में रखना। ठीक है, ये बात का आइडिया लग गया। अब आगे और क्या चीजें हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है, आगे हमें इसके अलावा डिस्कस करनी है कुछ एक इश्यूज के बारे में, एंड इसके अलावा हमें ये भी डिस्कस करना है कि जो छह सात साल हुए हैं ना जीएसटी को चलते हुए, उससे क्या फायदे और क्या नुकसान हमें देखने को। देखो अगर मैं बात करूँ ना, एक मुद्दा आया था 2021-22 के अंदर खासकर, हालांकि अब वो मुद्दा नहीं रहा तो अब पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी उसकी काफी कम है, पर एक्चुअल में आप नोटिस करो स्टेट गवर्नमेंट्स ने अपनी पावर साइड करी है ना, टैक्स लगाने की सरकार की जो स्टेट गवर्नमेंट की पावर थी उसको साइड किया। तो यार स्टेट्स ने जब अपनी पावर को छोड़ा तो सेंट्रल ने उसको कंपनसेट करने के लिए उनको बोला कि हम आपको कंपनसेशन प्रोवाइड करेंगे। पर कुछ एक टाइम था 21-22 के अंदर जब ये ना कॉम्पनसेशन उनको प्रोवाइड ही नहीं किया जा पाया, बहुत दिक्कतें आई इस चीज के अंदर। ऐसा क्यों आया? ऐसा इसलिए आप समझो, आप नोटिस करोगे कि जीएसटी कहां से सरकार कमा रही है, कहां से पैसा आ रहा है। जैसे अभी आजकल बात होती है ना कि सरकार ने इस महीने 1.7 लाख करोड़ पैसा कमाया, इस महीने 1.8 लाख कराया, इस महीने 1.6 लाख करोड़ सरकार ने कमाया। कैसे पहुंचता है वो, कैसे, क्या चीज होती है? बहुत आसान चीज है। आप बोलोगे सर आप रेस्टोरेंट में खाना खाने गए तो मैंने जीएसटी पे कर दिया, आपने कोई कोर्स खरीदा आपने जीएसटी पे कर दिया, आप कुछ ना कुछ और खरीदारी करोगे उसके ऊपर जीएसटी आएगा। तो होता पता क्या है, जब कहीं ना कहीं लोग बहुत ज्यादा चीजें खरीदते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज खरीदते हैं, उसी के ऊपर तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स लगेगा। पर जब आया कोविड नाइनटीन पेंडेमिक, कोरोना का टाइम आया, सब अपने घरों में, सब अपने घर पे कुछ काम कर नहीं रहे, है ना, बैठे हुए हैं, कुछ नया नहीं खरीद रहे। तो हुआ क्या, सरकार की कमाई नीचे आएगी या नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। तो एक्चुअल में क्या हुआ ना, उस समय 2020 और 2021 के समय के ऊपर सरकार की कमाई हो गई कम, क्योंकि आ ही नहीं रहा पैसा जीएसटी से, बहुत कम पैसा आ रहा है, ठीक है। पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को वादा कर रखा है। क्या वादा कर रखा है? उन्होंने वादा किया हुआ है कि हाँ ठीक है यार, आप लोगों से हम लोग पावर ले रहे हैं टैक्स लगाने की, पर हम आपको कंपनसेट करेंगे उसके लिए। अब कंपनसेशन तो हर साल ऐसा बोला गया था कि हर साल 14% से इंक्रीज होगा, हर साल 14% 14% बढ़ता रहेगा। तो यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट को पैसा देना था, पर सेंट्रल गवर्नमेंट दे कहाँ से, क्योंकि पैसा तो आ नहीं रहा, जीएसटी तो आ नहीं रहा। Are you getting the point? तो उस समय यहाँ पे दिक्कत आई थी, स्टेट गवर्नमेंट बोल रही थी कि हमें पैसा मिलना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहे कि हमारे हाथ में ही नहीं है, क्योंकि ये जो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक था ये एक्ट ऑफ गॉड था। तो उस समय ये बहुत बड़ा मुद्दा था, तो इसलिए UPSC ने उस समय इसके ऊपर सवाल भी पूछा था। एंड यही एक कारण रहा, इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ, जीएसटी कलेक्शन में कम हुआ, तो पेमेंट में डिले हुआ, जिससे कहीं ना कहीं ना <clears throat> स्टेट और सेंटर के बीच में काफी ज्यादा फ्रिक्शन देखने को मिली। आर यू गेटिंग द कि इसका जिस्ट क्या था इस चीज का? तो ये फ्रिक्शन वाली चीजें भी कई बार हो जाती हैं। अच्छी बात है कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म वाली बॉडी है, अच्छी बात है कि सेंटर और स्टेट्स मिलकर काम कर रहे हैं, पर आप ये भी तो नोटिस करो, जब ये साथ में मिलकर काम कर रहे हैं तब कल को साथ में कुछ दिक्कतें भी आ सकती हैं, जैसा यहाँ पर देखने को मिला भी था, जहाँ स्टेट और सेंटर में अक्सर आपस में कुछ विवाद वगैरह चलता रहता था। ठीक है, ये बात आइडिया लगी। और क्या चीजें, अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि पिछले कई सालों के अंदर हमें क्या-क्या पॉजिटिव्स देखने को मिले हैं with regards to this GST. देखो, आप एक चीज नोटिस करो, जीएसटी से पहले ना बड़ी दिक्कतें आती थी। मैं आपको समझाता हूँ। आप लोग भी ना कई बार किसी के पास गए होंगे, आज तो चलो फिर भी थोड़ा कम हो गया है, पहले पता क्या होता था, आप मान लो कोई चीज खरीदने गए, आप लोगों ने नोटिस किया होगा, जैसे मान लो कुछ भी आप खरीदने गए, पहले ना आपको दुकानदार बोलता था यार अगर आपको बिल चाहिए तो फिर पड़ेगा सौ रुपये की, पर अगर आप बिना बिल के इसको खरीदना चाहते हो तो आप नब्बे रुपये का खरीद लो। नोटिस किया होगा आप लोगों ने, वो सस्ते में आपको देता था। उसका कारण यही था कि ना पहले जो भी आपके टैक्सेस लगते थे एज कंपेयर टू जीएसटी उसके पहले से, तो बहुत कम कंप्लायंस होता था उस चीज का, तो टैक्स की चोरी होती थी बिल्कुल। पर अब हमने जीएसटी को इस तरह से बनाने की कोशिश करी है कि जीएसटी की जो आपकी जो टैक्स की चोरी है उसको हम कम कर पाए, तो टैक्स कंप्लायंस बढ़ाने की कोशिश करी गई है। एक्चुअल में ना हमने मैकेनिज्म ही इस तरह से बना दिया, मल्टी स्टेज के ऊपर हमने यहाँ पे कर दिया एंड इनपुट टैक्स क्रेडिट की व्यवस्था भी कर दी है, जिसके माध्यम से कंप्लायंस बढ़ चुका है। मैं ये नहीं कह रहा कि अब टैक्स की चोरी नहीं होती, पर पहले के कंपैरिजन में काफी हद तक कम हो चुका है, तो टैक्स कंप्लायंस बढ़ गया है।
राइट। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो टैक्स इवेजन को चेक करने में काफी मदद करी है। इनपुट टैक्स क्रेडिट का मैकेनिज्म को काफी हद तक हम बेहतर कर पाए हैं। प्लस मैंने आपको जो बताया था कि पहले एक समस्या थी कि टैक्स के ऊपर भी टैक्स देना पड़ रहा था, अब इस समस्या को खत्म कर दिया गया है क्योंकि कैस्केडिंग ऑफ टैक्सेस अब खत्म हो चुकी है। इसके अलावा अगर हम बात करें जीएसटी काउंसिल की तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हमारे सामने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का। साथ में ही ना पहले देखो एक बहुत बड़ी समस्या ये होती थी कि मान लो मैं एक कंपनी खोल के बैठा हूं, मैं मध्य प्रदेश में भी काम करता हूं, मैं महाराष्ट्र में भी काम करता हूं, मैं मणिपुर में भी काम करता हूं, मैं केरला में भी काम करता हूं, मैं पंजाब में भी काम करता हूं। पहले ऐसा लगता था कि यार यहाँ पे अलग टैक्स चल रहा है, वहां अलग टैक्स का सिस्टम, वहां अलग टैक्स का system. As an investor, as a company manager, as a जो भी आप कहना चाहो बिजनेस ओनर, मुझे समझ ही नहीं आता था क्या चल क्या रहा है। यहां से यहां मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र गया, टैक्सेस का एक नया जंजाल आ जाता था मेरे सामने। मुझे ऐसा लगता था किसी और ही देश में आ गया हूं, इतने सारे अलग अलग टैक्सेस आ गए हैं। तो जब भी जब इतना सारा सिस्टम कॉम्प्लेक्स होता है ना, तो कभी भी इन्वेस्टर को खुशी नहीं होती, वो इसी सब में फंसा रहता है, इसी सब चीजों के अंदर। पर क्योंकि अब हमने वन नेशन वन टैक्स की तरफ मूव किए हैं, उससे as an investor, as a business owner, मेरे पास क्या आया है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। अब मैं काम अपना ज्यादा से ज्यादा खोलने की कोशिश करूंगा क्योंकि अब मुझे पता है क्या करना है, कैसे काम करता, करते हैं। ऐसा नहीं था कि एक बहुत बड़ा ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम बन रखा है, नहीं। तो वो एक बेनिफिट हुआ है। इसके साथ ही अगर मैं बात करूं, देखो यार होता पता क्या है, जब ना मैं आपसे बात कर रहा हूं तो एक पॉसिबिलिटी रहती है चोरी की। मैं आपको समझाता हूं। जैसे मान लो मैं इधर बैठा हूं, मैं एक ऐसा बंदा हूं जिसको टैक्स पे करना है और आप सामने हो जिसको टैक्स कलेक्ट करना है। अगर हम लोग ना आपस में बात करेंगे तो आप मेरे से पक्का ही पक्का पैसे हथियाने की कोशिश करोगे। आप मुझे बोलोगे यार आपका टैक्स ज्यादा बनता है, आपने इतना टैक्स दिया है, आपको और टैक्स पे करना है, है ना। और मैं भी यार कंफ्यूज हो जाऊंगा कैसे करूंगा, फिर मुझे आपको थोड़े से पैसे देने पड़ेंगे, है ना, साइड से मैं थोड़े पैसे दूंगा, फिर आप कहोगे हाँ आपका टैक्स हो गया पूरा। एक्चुअल में क्या होता है ना, जब ऐसे फेस टू फेस कोई चीज होती है ना, तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम दोनों आपस में मिलकर कुछ ना कुछ करप्शन कर लें। और नुकसान किसको हो रहा है? नुकसान हो रहा है सरकार को। सरकार को मतलब हमारी आम जनता को नुकसान हो रहा है। पर अब हम ले आए इस चीज के अंदर टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी के माध्यम से ना अब बीच में लोगों के साथ इंटरफेस खत्म ही हो गया है। आप बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं अब टेक्नोलॉजी के साथ, सामने एक यहाँ पे सिस्टम के साथ बात कर रहा हूँ, वहीं पर सारा डेटा एंटर करूंगा, वहीं पर सारे इनपुट्स एंटर होंगे। तो एक्चुअल में ना, ना आपको पता है कि मैं कौन हूं, ना मुझे पता है कि आप कौन हो।
तो भाई मैं पैसे दूंगा किसको, करप्शन किसके साथ करूंगा? Are you getting the point? जब आप डिजिटलाइजेशन के माध्यम से, आप टेक्नोलॉजी के माध्यम से हर एक चीज आप ट्रैक करने लग जाते हो ना, तो जो आपस में इस तरह की रिश्वत देने की प्रथा है या करप्शन वाली चीजें हैं वो काफी हद तक कम हो जाती है, जिस वजह से टैक्स कंप्लायंस बढ़ जाता है। तो लो इंटरफेस की वजह से हरासमेंट का स्कोप हो गया, ब्राइबरी हो गया, इंस्पेक्टर राज हो गया, इस तरह की चीजें कम होंगी। इस तरह की चीजें कम होती हैं तो कहीं ना कहीं साथ ही साथ क्या बढ़ता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी इंप्रूव होता है, उससे नए नए रोजगार बनते हैं and the process you know. साथ में अगर मैं बात करूं, ठीक है, टैक्स मार्केट का फ्रेगमेंटेशन कम हुआ है। बाकी मैंने आपको बताया जीडीपी बढ़ाने के अंदर, रेवेन्यू इंप्रूव करने के अंदर, आपके एक्सपोर्ट बूस्ट करने के अंदर मदद मिली है। क्योंकि देखो जब बिजनेसमैन खुश होगा तो सब चीजें साथ साथ में ये भी बढ़ेंगी, बिल्कुल ठीक बात है। मेक इन इंडिया को एक बूस्ट मिला है, राइट, और टेक्नोलॉजी वाली चीज तो मैंने आपको बताई थी। अब देखो ये तो था सिक्के का एक पहलू जो बात करता है कि हाँ भाई जीएसटी आया, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें करी, कोई डाउट नहीं है इसके अंदर कि जीएसटी ने बढ़िया चीजें करी, बिल्कुल करी है, पर यार कुछ एक छोटी छोटी चीजें हैं जो हम अच्छे से नहीं कर पाए, जो शायद थोड़ी और बढ़िया अभी भी हो सकती। कैसी चीजें हैं सर? जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो, एक्चुअल में ना बहुत बार ऐसे एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर ना होने की वजह से कुछ ना कुछ ग्लिच आ जाता है इस चीज के अंदर। अब देखो आपने सिस्टम ही पूरा टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड बनाया है और कल को टेक्नोलॉजी रास्ते में कभी फेल कर जाती है, वो एक इशू आ गया। बाकी कई बार ऐसे एग्जाम्पल्स आ जाते हैं, ऐसी न्यूज़ आ जाती हैं कि किसी का डेटा चोरी हो गया है। आजकल तो कंपनीज के थ्रू डेटा चोरी हो जाता है कि यार कभी मैं एग्जांपल मतलब न्यूज़ में आया था कि जोमैटो का डेटा चोरी हो गया, इसका डेटा चोरी हो गया, आधार का डेटा चोरी हो गया। उसी तरह से यहाँ पर जो भी आपका, आपके जो जीएसटी के सारी चीज़ें होती हैं उसका डेटा भी चोरी होने के कई बार खबरें आती हैं। सच है या नहीं है दैट इज सेपरेट थिंग, पर ये सब चीज़ें पॉसिबिलिटी है। डेटा प्रिवेसी है नहीं है, नो वन नोस। सरकार को पूरा आइडिया है, उसके बेसिस के ऊपर मेरे ऊपर गलत तरह से निगरानी भी रख सकती है। और क्या है, आपने बोल तो दिया जैसे मैं आपको कह रहा था वन नेशन वन टैक्स, पर इतनी सारी चीजें उससे बाहर है जीएसटी से, तो क्या ही पॉइंट है। प्लस आप नोटिस करो ना, एग्रीकल्चर के ऊपर आप जानते हो देखो टैक्स तो लगाया नहीं जाता, डायरेक्ट टैक्स की बात करें, पर अगर मैं बात करूं आपके तो फार्मर्स को बहुत सारा जीएसटी पे करना पड़ता है डिफरेंट डिफरेंट आपके agro chemicals, fertiliser, safety kits के ऊपर, जैसे आईवीआर हो गया, मास्क, ग्लव्स हो गया, इन सब चीजों के ऊपर। पर उनको वहां पे इनपुट टैक्स क्रेडिट तो मिलता नहीं है, और इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा दिक्कत क्या आएगी? दिक्कत ये आएगी कि वो वस्तुएं महंगी हो जाएंगी, ये एक क्वेश्चन मार्क रहता है। प्लस आप बात करो ना यार, जीएसटी स्ट्रक्चर को क्या लेकर आया गया था, इसीलिए आया गया था कि जो टैक्सेस का सिस्टम इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स है ना, उसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई कर पाए। अब काफी लोगों का ये मानना है कि भाई जीएसटी ने कुछ हद तक सिंप्लीफाई किया होगा, पर जीएसटी ही अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स है। आप नोटिस करोगे यार जीएसटी इंडिया में बहुत ही कम लोगों को समझ आता है कि जीएसटी आखिर है क्या।
क्योंकि जीएसटी इतना कॉम्प्लेक्स बना दिया तो पॉइंट ही क्या था? फोकस तो ये था ना कि जीएसटी आएगा तो बाकी सारी चीजों को आसान बनाएगा। आपने जो एक जगह को हटा के दूसरी जगह जो बना दिया, इट इज लाइक कि आपने पुरानी चीज को एक नई वाइन, मतलब नई बॉटल में डाल दिया, पुरानी वाइन को ही। हालांकि उतना कॉम्प्लेक्स नहीं है पर अभी भी कॉम्प्लेक्स है, अभी भी लोगों को नहीं समझ आता कि जीएसटी क्या होता है। ऊपर से लोग बोलते थे कि यार एक ही टैक्स लगेगा तो ज्यादातर देशों में ना एक सिंगल स्लैब होती है, यहाँ पर स्लैब का ही समझ नहीं आ रहा कि पांच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह, अट्ठाईस, फिर उसमें कभी चेंजेस करते रहते हैं। अच्छे चेंजेस होने चाहिए, अच्छी बात है, पर कई बार ऐसा देखा गया कि कुछ चेंजेस ऐसे भी हैं जो बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाते हैं। कभी लस्सी के ऊपर टैक्स लग रहा है, कभी दही के ऊपर टैक्स लग रहा है, कभी पराठे के ऊपर टैक्स लग रहा है, तो मतलब ऐसे क्वेश्चंस भी उठेंगे। Are you getting the point कि इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम बन चुका है ना जीएसटी का भी, कि जो उसका रियल पर्पस था टैक्सेस को सिंप्लीफाई करना, कहीं ना कहीं वो उस उद्देश्य से दूर तो नहीं चला गया। और क्या है, और एग्जांपल देखो, देखो होता क्या है ना, कई बार जीएसटी जो ड्यूज होते हैं उसको मिलने के अंदर कई बार दिक्कत आ जाती है। टैक्स के फ्रॉड्स अभी भी चल रहे हैं, जिसमें आपको कह रहा था। एक जो मुद्दा आता है ना वो आपका इनफॉर्मल सेक्टर का आता है। देखो ये सब चीजें जब 2016-17 की बात अगर मैं बात करूं तो आप जानते हो उस समय एक तो डीमोनेटाइजेशन हुआ है ना, नोटबंदी हुई, उसी समय के ऊपर आपका जीएसटी भी लाया गया। तो दरअसल में ऐसा बताया जाता है कि इन इन जो आपके स्टेप्स लिए गए, हालांकि हो सकता है इनके इंटेंशंस अच्छे रहे हों, पर इन स्टेप्स की वजह से इनफॉर्मल सेक्टर के ऊपर थोड़ा नेगेटिव इंपैक्ट आया है, क्योंकि ये जो इंडिया में एक मैसिव लेवल के ऊपर इनफॉर्मल सेक्टर देखने को मिलता है, उसकी फंक्शनिंग के ऊपर बहुत बड़ा बदलाव आ गया रातों रात के अंदर, जिस वजह से उसके साथ वो अडॉप्ट करने के अंदर सक्षम नहीं थे एंड काफी सारे लोगों को अपना बिजनेस बंद भी करना पड़ा। तो काफी इनफॉर्मल सेक्टर के ऊपर इसका नेगेटिव प्रभाव भी देखने को मिला है। बाकी देखो एक चीज होती है जिसका नाम हम जानते हैं इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर। देखो अभी भी काफी सारे एरियाज ऐसे हमें देखने को मिलते हैं जहां पर आपके जो इनपुट्स होते हैं उनके ऊपर जो आपका टैक्स रेट लगता है वो ज्यादा है, और अगर आपकी आउटपुट बनी हुई प्रोडक्ट होती है उसके ऊपर टैक्स रेट कम है। ये जो कहीं ना कहीं सिस्टम है ना, ये आपके लोकल मैन्युफैक्चरर्स को काफी मैसिव लेवल के ऊपर हिट करता है। तो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर का होना भी एक कंसर्न है जीएसटी के अंदर। इसके अलावा हम बात करें, कई बार रिफंड की दिक्कत आती है, जो कि एग्जांपल्स आते हैं। मल्टीपल टैक्स स्लैब पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह, अट्ठाईस, ये भी काफी बार कंफ्यूजन कॉज करते हैं। बाकी अगर हम बात करें, देखो भारत में जो टैक्स रेट्स हैं, ऐसा बताया जाता है कि जैसे फॉर एग्जांपल ऑटोमोबाइल्स हो गया, आपके बिल्डिंग्स हो गया, कंस्ट्रक्शन मटेरियल हो गया, इनके ऊपर ना जो देखो टैक्स लगाया जाता है, ऐसा मानते हैं कि काफी ज्यादा है। और आप नोटिस करो यार, चाहे ऑटोमोबाइल की बात करो, बिल्डिंग सेक्टर की बात करो, कंस्ट्रक्शन मटेरियल की बात करो, ये तो वो वाले सेक्टर है ना जिससे बहुत सारे लोगों को अच्छा खासा रोजगार मिलता है, बिल्कुल। और इन चीजों से डेवलप होने का मतलब है कि और जो बाकी एंसिलरी आपके सेक्टर्स हैं उनको भी बहुत अच्छा खासा प्रोत्साहन मिलेगा, बिल्कुल। अब इनके ऊपर ज्यादा जीएसटी होगा तो दिक्कत तो आएगी आएगी, बिल्कुल। तो ये भी एक अपने आप में कंसर्न है कि टैक्स रेट इनके ऊपर ज्यादा होना एक काफी गलत चीज हमें देखने को मिल जाती है।
एक आखिरी पॉइंट है एंटी प्रॉफिटिंग का। एक्चुअल में ना सरकार ने एक बॉडी बनाई थी एनएपीए के नाम से, नेशनल एंटी प्रॉफिटिंग अथॉरिटी। उसका फंक्शन ये था कि लेट्स से मान लो सरकार ने अगर जीएसटी कम कर दिया, जीएसटी काउंसिल ने अगर रिकमेंड किया कि हाँ आपका जीएसटी रेट कम होना चाहिए, तो वो जीएसटी रेट कम करने की वजह से जो फायदा होना चाहिए वो इन दी एंड कस्टमर का होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, तभी तो कम कर रहे हैं। पर कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि यार जो फायदा मिलना चाहिए था वो एंड कस्टमर को नहीं मिलता और वो फायदा मैन्युफैक्चरर उठा लेता है या बीच वाले जो लोग होते हैं वो उठा लेते हैं। इसी चीज को रोकने के लिए यहाँ पे बनाई थी NAPA, national anti profiting authority, ठीक है। पर काफी सारे लोग इस पर्टिकुलर चीज से नाखुश हैं। उनका ऐसा कहना है कि देखो हमारा संविधान में आर्टिकल 19 वन जी आपको देखने को मिलता है, फंडामेंटल राइट है हमारा, बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं मैं अपना प्रोफेशन क्या करना चाहता हूँ, कैसे काम करना चाहता हूँ, मेरे हाथ में होना चाहिए। अगर सरकार ये मुझे बताएगी कि हाँ भाई आप इसके ऊपर दाम ऐसे नहीं चेंज कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, वो कहीं ना कहीं आर्टिकल 19 वन जी के अगेंस्ट आता है। अब ये एलिगेशन है, ठीक है ना, कि एलिगेशन है कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बट ठीक है, जस्ट एक पॉइंट था, ठीक है ना। तो आपको ना जब हम बात करते हैं जीएसटी की, तो एक बेसिक आइडिया जीएसटी का डेफिनेटली होना चाहिए, किस तरह के जीएसटी के अंदर हमने टैक्सेस को सबस्यूम किया है, एक वो आइडिया हो गया। प्लस अब क्योंकि टाइम अच्छा खासा हो चुका है तो हर साल इसके ऊपर रिपोर्ट्स भी आती हैं कि क्या बढ़िया हुआ है पिछले सालों के अंदर, क्या खराब हुआ है। तो एक उसका एक कंप्लीट होलिस्टिक आपका ना असेसमेंट करवाने की मैंने आज के सेशन में कोशिश करी है। तो आई होप आपको ना जीएसटी जो था काफी हद तक समझ आ गया होगा।
देखो पहली बात तो ना एक बहुत ही फेमस लाइन बोली जाती है कि government has no business to be in business. सरकार का कोई काम नहीं है कि वो बिजनेस करे। आज से आप पहले जाओ 30, 40, 50 साल पहले, तो 50 साल पहले आपको नोटिस करने को मिलेगा कि सरकार ही थी जो बहुत सारी चीज़ें प्रोड्यूस करती थी। जैसे अगर घड़ी प्रोड्यूस करी जा रही है तो वो भी सरकार के द्वारा। इस तरह बहुत सारी चीज़ों में सरकार इन्वॉल्व थी। पर एक्चुअल में आप नोटिस करो सरकार का काम ना एक तरह का रेगुलेटर की तरह होना चाहिए, rather than basically not regulator, क्योंकि रेगुलेटर तो हमारे पास होते हैं, बट एज अ फैसिलिटेटर की तरह काम करना चाहिए, ना कि अपने आप में वो सारे काम खुद करे। अगर आपने एक अच्छी प्लेइंग फील्ड दे दी आप अपने प्राइवेट सेक्टर को, तो प्राइवेट सेक्टर उसके ऊपर बहुत अच्छा काम कर सकता है। तो पहला तर्क तो यही है कि government has no business to be in business. Plus at the same time आप नोटिस करोगे कि हमारे, अगर मैं बात करता हूं आपके पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स की, जो हम पीएसयूज की बात करते हैं, तो यहाँ पर ना आपने नोटिस किया होगा कि आज़ादी के बाद बहुत सारे पीएसयूज बनाए गए, बहुत सारे पीएसयूज खोले गए। उनके ऊपर जितना हमने इन्वेस्ट किया वर्सेस उन्होंने कितना रिटर्न दिया, तो नंबर अपने आप में बहुत ही खराब आएगा। और इसका कारण भी आप समझ पाओगे। कारण यही है कि हमारा जो प्राइवेट सेक्टर है वो वर्क करता है on the basis of profit motive, पर सरकार के अंदर ये प्रॉफिट मोटिव वाली जो चीज़ है थोड़ा सा साइडलाइन हो जाती है, जिस वजह से हमारे बहुत सारे ऐसी सरकारी संस्थाएं हैं जो बहुत ही इनएफिशिएंटली काम करती हैं।
इसीलिए आप नोटिस करोगे कि पीएसयूज के ऊपर आपको negative rate of return on capital employed देखने को मिल जाए, यानी कि कितना आप कैपिटल लगा रहे हो उसके ऊपर रेट ऑफ रिटर्न क्या है वो नेगेटिव आपको देखने को मिल रहा है। अब ये सब चीज़ें होंगी तो आप नोटिस करोगे हमारी अर्थव्यवस्था, हमारी economy के ऊपर भी नेगेटिव इंपैक्ट आएगा। बिल्कुल सही बात है। मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे आप बात करते हो एयर इंडिया की, राइट। अब एयर इंडिया आप नोटिस कर रहे हो साल दर साल, साल दर साल नुकसान पे नुकसान, नुकसान करे जा रहा था, है कि नहीं? बिल्कुल ठीक बात है। अब जब इतना ज़्यादा एयर इंडिया नुकसान करे जा रहा है तो अब तो चलो प्राइवेट कर दिया, पर पहले जब वो सरकारी संस्था थी तो उस टाइम वो नुकसान कैसे खत्म होगा यार, नुकसान की भरपाई कौन करेगा? द आंसर इज सरकार करेगी। और सरकार किसकी है सर? वो तो हमारी है। यानी कि इन दी एंड वो पैसा जो एयर इंडिया को उस समय के ऊपर लॉसेस को बियर करने के लिए यूज हो रहा था, कहाँ से आ रहा था? वो मेरे और आपके जैसे टैक्स पेयर की जेब से ही आ रहा था। तो एक तरह से आपकी जो देश की सेविंग्स होती हैं, जो नेशनल सेविंग्स होती हैं, उनके ऊपर भी बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आता है। इसके साथ ही साथ गवर्नमेंट के जो फिस्कल रिसोर्सेज होते हैं उनके ऊपर भी बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आता है अगर इनएफिशिएंटली यहाँ पे काम हमें देखने को मिल जाता है। कुछ एक दो और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करूं तो आप नोटिस करोगे कि हमारे द्वारा यहाँ पे एक फंड बनाया गया, N I F, national investment fund. जो भी प्रोसीड्स होते हैं पी एस यूज की डिसइन्वेस्टमेंट के बाद वो उसी पर्टिकुलर फंड के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब एक जो चीज़ हमें पता होनी चाहिए वो ये है कि आखिर आइडेंटिफाई कौन करता है कि किस चीज़ को हमें डिसइन्वेस्ट करना है, किस चीज़ को नहीं करना। The answer is there is an department, एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया गया है दीपम। दीपम की फुल फॉर्म क्या है? दीपम की फुल फॉर्म है department of investment and public asset management. दरअसल में अगर आप फाइनेंस मिनिस्ट्री की बात करो ना, तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर आपको छह डिपार्टमेंट्स देखने को मिलते हैं। Department of revenue, department of expenditure, department of, uh, economic affairs हो गया। उसी तरह से एक और डिपार्टमेंट है जिसका नाम है दीपम। तो ये दीपम है जो कहीं ना कहीं स्ट्रेटेजिक सेल के रिगार्डिंग यहाँ पे आइडेंटिफाई करता है। ठीक है, अब बात आ जाती है, ये तो बात हुई डिसइन्वेस्टमेंट की बेसिक्स के बारे में। थोड़ा एक बेसिक इंट्रोडक्शन हमने समझ लिया कि आखिर डिसइन्वेस्टमेंट होता क्या है, कौन करता है, all those things have been tackled. अब मेजर जो क्वेश्चन आएगा डिसइन्वेस्टमेंट के फायदे वर्सेस डिसइन्वेस्टमेंट के चैलेंजेस। बात अगर दोस्तों मैं करूं डिसइन्वेस्टमेंट के फायदे की, तो आप नोटिस करो जैसे आप भी क्या करते हो, कई बार मान लो आपने कोई सामान बेच दिया अपने घर का, जैसे मान लो मेरी कोई ज़मीन पड़ी थी या कुछ भी ऐसे था, मैंने उसको बेच दिया। अब मैंने अगर बेचा है उस चीज़ को तो मुझे बदले में क्या मिलेगा? आप बोलोगे बदले में पैसा मिलेगा। अब बदले में मेरे पास पैसा आया, मेरी जेब फिल हुई, अब इस पैसे को मैं कहाँ यूज़ कर सकता हूँ? द आंसर इज बहुत सारी जगह में यूज़ कर सकता हूँ।
हो सकता है सरकार इस पैसे का यूज़ कर ले कहीं पर कुछ एजुकेशन प्रोजेक्ट को अच्छा करने के लिए, हेल्थ सेक्टर में काम कर सकती है, सड़कें बनाने में उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, और भी बहुत सारी जगह पे सरकार सोशल सेक्टर स्कीम्स के अंदर इस पैसे को इस्तेमाल कर सकती है जो उसने पैसा डिसइन्वेस्टमेंट के माध्यम से उसके पास मिला है। एक तो ये फ़ायदा हुआ। दूसरा ना, सरकार का आप नोटिस करोगे यार, सरकार का कर्जा बहुत है, है ना। हमारी पुरानी सरकारों ने और अभी भी इस सरकार के द्वारा यहाँ पर क्या किया जाता है, बहुत सारा कर्जा लिया जाता है। अब उस कर्जे को वापस भी रीपे करना होता है। अब वापस से उसको रीपे करना है, हवा से थोड़ी पैसा आएगा, तो कैसे हम उसको रीपे कर सकते हैं? द आंसर इज, अगर हमारे पास जो पैसा डिसइन्वेस्टमेंट के माध्यम से आ रहा है तो वो पैसे को हम यूटिलाइज कर पाएंगे उन पर्टिकुलर चीज़ों को रीपे करने के लिए। और जो हमारा fiscal deficit होता है, जो बहुत ज़्यादा कई बार देखने को मिलता है, उस fiscal deficit को टैकल करने में हमारी मदद करेगा। बाकी आप जानते हो, देखो अगर हमें देश को लंबे समय के लिए लॉन्ग टर्म के अंदर अगर हमें देश की economy को आगे प्रॉस्पर करना है तो उसके लिए ज़रूरत होती है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खर्च करने की। आपकी सड़कें, आपके ब्रिजेस, आपके रेलवेज, ये सब चीज़ों के अगर आप खर्चा करोगे ना तो उसके जो परिणाम है, उसके जो बेनिफिट्स हैं, वो आने वाले कई सालों तक आपको देखने को मिलेंगे। तो इट इज़ इंपॉर्टेंट कि यहाँ से जो पैसा आ रहा है आप उसको इन चीज़ों में यूज़ करो। बाकी देखो स्पेंडिंग इनकरेज होगी। बाकी इसके अलावा अगर आप नोटिस करो ना, जैसे मैं आपको बता भी रहा था कि यहाँ पर ना मान लीजिए आपकी कोई कंपनी है या सरकार की एक कंपनी है, सरकार ने उसमें से कुछ हिस्सा हटा लिया, कुछ हिस्सा उसने सरकार में से कम कर लिया उससे, तो वहाँ पर प्राइवेट सेक्टर की एंट्री होगी। एंड प्राइवेट सेक्टर कैसे काम करता है? आप बोलोगे सर प्राइवेट सेक्टर काम करता है मेरिट के बेसिस के ऊपर, मेरिटोक्रेसी हो गया। प्राइवेट सेक्टर काम करता है आपके प्रॉफिट मोटिव के ऊपर। तो जब ये सब चीज़ें होंगी प्रॉफिट मोटिव और आपकी मेरिटोक्रेसी के माध्यम से, वहाँ पर एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, तो उस फर्म का डाइवर्सिफिकेशन भी हमें देखने को मिल जाएगा। साथ ही मैंने जैसा बताया कि आपका हेल्थ, एजुकेशन, इन सभी चीज़ों के ऊपर हम खर्च कर सकते हैं। इसके अलावा एक जो आपको पॉइंट बिल्कुल मिस नहीं करना, वो पॉइंट है आपका क्राउडिंग इन के बारे में। अब ये क्या होता है, देखो वर्ड है आपका क्राउडिंग इन, क्या मतलब इस चीज़ का? इस चीज़ का मतलब ये है कि मान लो अगर आपकी सरकार अलग-अलग चीज़ों पे खर्च कर रही है तो कई बार ना जो प्राइवेट सेक्टर होता है उसको भी कॉन्फिडेंस आता है। आप बोलेंगे किस चीज़ का कॉन्फिडेंस? कॉन्फिडेंस इस चीज़ का कि प्राइवेट सेक्टर देखेगा कि यार सरकार भी पैसा लगा रही है, ठीक है, मैं भी सरकार के साथ मिलकर पैसा लगाता हूं ताकि मिलकर आगे बढ़ते हैं। इस चीज़ को बोलते हैं क्राउडिंग इन। तो जब भी इस तरह से चीज़ें होती हैं तो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट बनता है एंड उसका ओवरऑल बेनिफिट हमारी पूरी economy को होता है। Plus at the same time जैसा मैंने कहा <clears throat> कंपटीशन अपने आप में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। होता क्या है ना कि एक्चुअली प्राइवेट सेक्टर है, अब प्राइवेट सेक्टर को प्रॉफिट के लिए काम करना है, अब प्रॉफिट चाहिए होगा तो नई नई टेक्नोलॉजीज के ऊपर काम करना पड़ेगा। आप खुद सोचो ना यार, पहले जैसे कंप्यूटर्स होते थे, कंप्यूटर्स एक अलग तरह से काम करते थे, अब आजकल कंप्यूटर्स के अंदर आपको बहुत सारी नई नई एडिशनल चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। आज कभी एआई आ रहा है, कभी हम क्लाउड कंप्यूटिंग की बात कर रहे हैं, कभी 5G की बात कर रहे हैं, कभी मशीन लर्निंग की बात कर रहे हैं, नए नए एडवांसमेंट आ रहे हैं।
आपके प्राइवेट सेक्टर के अंदर नई नई कंपनीज आ रही हैं, वो क्यों आ रही हैं? क्योंकि उनको कुछ नया नया इनोवेशन करना है, तभी तो उनका जो पर्पस था वो सर्व हो पाएगा। तो जब भी इस तरह से डिसइन्वेस्टमेंट होता है ना, तो उसके साथ ही इनोवेशन प्रमोट होता है। एक्चुअली आप इस बात को थोड़ा अंडरस्टैंड भी करोगे, कई बार पता क्या होता है, सरकारी संस्था में ना ये चीज़ डिफाइंड होती है कि बंदे की प्रमोशन होनी है वो पाँच साल बाद ही होनी है, तो इंसान भी जो होता है कई बार लेथार्जिक हो जाता है, वो बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करता। पर जैसे ही वहाँ पर सरकार ने अपना पैर थोड़ा पीछे किया एंड प्राइवेट सेक्टर की थोड़ी एंट्री ज़्यादा हुई, वहाँ पर जो लोग मेहनत करने वाले होते हैं वो आगे बढ़ के काम करते हैं, उससे एफिशिएंसी बढ़ती है, नई नई टेक्नोलॉजी आती है, नई नई इन्वेस्टमेंट आती है, नई नई ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज आती हैं, वो सब बेनिफिट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। जैसा मैंने आपको कहा भी, एयर इंडिया का जो मैं एग्जांपल दे भी रहा था आप लोगों को, एयर इंडिया पहले तो लॉस मेकिंग थी, है ना, IndiGo on the other hand आपकी प्रॉफिट मेकिंग है। तो जैसे ही आप ना थोड़ी मैनेजमेंट के अंदर बदलाव करोगे, एक कंपटीशन की भावना लाने की कोशिश करोगे डिसइन्वेस्टमेंट के माध्यम से, तो वो सब चीज़ें भी काफ़ी हद तक आपके सामने प्रॉफिटेबल होती हुई देखने को मिल जाएंगी। तो ये सब कुछ चीज़ें थी जो आपको पॉजिटिव देखने को मिलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग। पर देखो यार, ये फिर से ना एक साइड हुई पिक्चर की कि आपने सब कुछ बढ़िया बढ़िया बता दिया कि हाँ डिसइन्वेस्टमेंट करने से ये ये फ़ायदे होते हैं, पर जैसा मैं आपको कहता हूँ हर चीज़ के दो एंगल्स होते हैं, तो सिमिलरली यहाँ पर डिसइन्वेस्टमेंट के भी आपको कुछ चैलेंजेस या आपको कुछ नेगेटिव चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अब खुद सोचो ना यार, अगर सरकार डिसइन्वेस्टमेंट कर रही है और मान लो बहुत बड़े स्केल के ऊपर डिसइन्वेस्टमेंट हो रही है, सरकार बेचे जा रही है, बेचे जा रही है, बेचे जा रही है, उससे क्या नुकसान होगा? आपके पॉइंट्स अपने आप दिमाग में आएंगे। फॉर एग्जाम्पल, सरकार देखो यार लॉस मेकिंग कंपनीज को बेचे तो सेंस भी लगता है कि हाँ यार वो कंपनी घाटा कर रही थी, हमने उसको बेचा तो ठीक है। पर ऐसे ना बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे सामने देखने को मिल रहे हैं जहां पर जो सरकार है ना वो प्रॉफिट मेकिंग एंटिटीज को भी बेच रही है। अब ये बात समझ नहीं आ रही कि एक कंपनी कोई अच्छा खासा प्रॉफिट कमा रही है, आप उसको भी बेच रहे हो। एंड आप खुद बताओ यार, आपके लिए ना कहीं से पैसा आ रहा था, सरकार के लिए कोई कंपनी प्रॉफिट बना रही, कोई पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग प्रॉफिट कर रही है, प्रॉफिट किसका होता है? मालिक का। मालिक मतलब कौन? सरकार। तो अगर कोई पीएसयू प्रॉफिट कर रही थी तो पैसा वो सारा किसके पास आ रहा था? सरकार के पास। पर अगर सरकार अपने हिस्से को बेचे जा रही है तो कहाँ से पैसा आएगा, कहाँ से वो प्रॉफिट आएगा? तो आपको नहीं लगता कि जो पीएसयूज पैसा कमा के देती थी, फ्यूचर में जब वो पीएसयूज आपके रहे ही नहीं तो आपके पास पैसा कहाँ से आएगा? एक तो ये बड़ी दिक्कत। दूसरी बात आप नोटिस करो यार, देखो बहुत सारे हमारे सेक्टर्स होते हैं जो अपने आप में स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स होते हैं। जैसे हम बात करूं ऑयल सेक्टर की, अगर आप लेट से ऑयल सेक्टर में अपना हिस्सा कम कर रहे हो, अगर सरकार पीछे हट रही है स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स के अंदर, अगर स्ट्रेटेजिक सेक्टर से सरकार पीछे हटेगी, प्राइवेट सेक्टर आगे आएगा, तो कल को ना बहुत बड़ी दिक्कत भी तो हो सकती है।
क्यों? क्योंकि आप मान लो मैं आपको एक चलो एग्जांपल देता हूँ, हालांकि टेलीकॉम तो देखो अलग चीज़ हो गया, पर मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे आप टेलीकॉम सेक्टर की बात करें, जस्ट टेक एन एग्जांपल, मान लो बीएसएनएल एग्जिस्ट ही ना करे आज के समय, मान लो बीएसएनएल है ही नहीं, तो आपने नोटिस करोगे कि यार जियो हो गया या जो एयरटेल हो गया या वी हो गया, ये मनमर्जी कर सकते हैं। कल को ये बोलेंगे कितना मर्जी का भी पैक हो तो हमें लेना ही पड़ेगा। Are you getting my point? तो जब भी ना सरकार ऐसे पीछे डिसइन्वेस्टमेंट मान लो बहुत ज़्यादा कर देती है, तो कुछ एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर के अंदर भी अगर हमारा डिसइन्वेस्टमेंट हो जाए तो सरकार और आम जनता को बहुत दिक्कतें आ सकती हैं। तो जैसे ऑयल सेक्टर हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अगर मान लीजिए जैसे मान लो हम स्ट्रेटेजिक ऑयल, स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट करते हैं ऑयल पीएसयूज की, तो अपने आप में ये नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर खतरा बन जाता है, right. Plus at the same time आप प्राइवेट सेक्टर को ले तो आए, अब प्राइवेट सेक्टर हमारे उस एंटिटी को कैसे यूज़ करेगा या कैसे मिसयूज़ करेगा, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क उठ जाता है। Plus at the same time देखो यार, एक जो चीज़ होती है ना वो तो ये रहती है कि आपको पता है यार आप सरकारी संस्था में काम कर रहे हो तो आपकी नौकरी काफ़ी हद तक इंश्योर्ड है, आपको नौकरी से निकालने वाला बहुत ही मुश्किल से होता है। सरकार में अगर आप चले गए ना एक तरह से सरकारी कंपनी में काम करने लग गए तो नौकरी से बहुत ही मुश्किल से निकाले जाओगे, पर प्राइवेट सेक्टर में तो फटाफट निकाल देते हैं। तो यही एक रीज़न बनता है कि कई बार ना लोगों के अंदर एक तरह सी एक तरह से इसके रिगार्डिंग सिनिसिज्म आ जाता है कि क्या हमें करना भी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कई बार अक्सर न्यूज़ आती है कि यार इस बैंक को प्राइवेटाइज कर रहे हैं, इस बैंक के अंदर सरकार अपना हिस्सा कम कर रही है, तो बहुत बार उन बैंकों की जो एम्प्लॉयज़ होते हैं या लेबर यूनियंस वगैरह होती हैं वो कई बार ना स्ट्राइक पे धरने पे बैठ जाती हैं। वो इसीलिए बैठ जाती हैं क्योंकि उनको अपनी जो रोज़गार होता है उसका डर लगने लग जाता है कि यार अब सरकार पीछे हट गई है, अब प्राइवेट हिस्सों के हाथ में चली गई है, अब पता नहीं उनकी नौकरी रहेगी भी या नहीं रहेगी, कल को उनको निकाल ना दिया जाए। ये एक बड़ी दिक्कत आती है। प्लस आप एक चीज़ नोटिस करो, सरकार ने मान लो बोल दिया कि यार हम अपना कुछ हिस्सा बेचेंगे, अपने पीएसयू का कुछ हिस्सा बेचेंगे, अपनी किसी एंटिटी का कुछ हिस्सा बेचेंगे, किसको बेचेंगे? प्राइवेट सेक्टर को। सही बात है, प्राइवेट को ही बेचेंगे और किसको बेचेंगे, ठीक है। तो मान लो ये सरकार का ये हिस्सा था जो सरकार को बेचना है, किसी प्राइवेट सेक्टर को बेचना है। अब ये कैसे डिसाइड होगा किसको बेचना है? कई बार ना यहाँ पर कुछ मुद्दे उठ सकते हैं जो कि बात कर सकते हैं करप्शन की। क्यों? क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि सरकार के कुछ लोग और प्राइवेट सेक्टर या किसी किसी प्राइवेट कंपनी के कुछ लोग, उनकी आपस में साठ-गांठ हो, आपस में अच्छी खासी दोस्ती हो, तो सरकार कई बार ऐसा ना करे जाए कि अपना कुछ हिस्सा उसको बेचना है, अपने ही दोस्तों को बेचे जाए। इस चीज़ को बोलते हैं क्रोनी कैपिटलिज्म, कि सरकार ना क्या कर रही है, सरकार अगर मान लीजिए कि अपना कोई पार्ट किसी को ऐसे कंपनी को बेच रही है जिसका उस, उसकी अच्छी दोस्ती है, फिर फ्यूचर में वो कंपनी उसको कुछ प्रॉफिट करे, तो ये चीज़ होती है क्रोनी कैपिटलिज्म, यानी कि फेवर करना किसी को, किसी के साथ बायसनेस करना। ये कई बार मुद्दे उठ जाते हैं जब भी सरकार अपना हिस्सा बेचने की बात करती है। इसके अलावा देखो यार, एक जो मुद्दा कई बार उठता है ना, वो होता है अनवर्दी डील्स का। अगर आप न्यूज़पेपर रेगुलरली पढ़ते हो तो ये मुद्दा बहुत बार उठता ही रहता है। अब ये मुद्दा क्या है, देखो एक्चुअल में ना सरकार को अपना कुछ पार्ट बेचना है, ठीक है ना, डिसइन्वेस्टमेंट करनी है सरकार को, ठीक है। अब सरकार कैसे डिसाइड करेगी कितना परसेंट बेचना है? चलो परसेंटेज भी डिसाइड कर लिया कितना परसेंट बेचना है, पर किस दाम के ऊपर बेचना है? कि ऐसा तो नहीं कि सरकार की कंपनी का एक परसेंट हिस्सा है, सरकार उसको सौ करोड़ पे बेचे जा रही है, बट एक्चुअल में उसकी वैल्यू लेट से उस कंपनी के एक परसेंटेज की दो सौ करोड़ है, है ना, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर भी तो खरीद रहा है, उसको कुछ प्रॉफिट दिखेगा। तो कई बार ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर मान लो दोनों के बीच में कुछ गड़बड़ हो तो जो डील वहां पे बीच में हुई क्या वो सही हुई या नहीं हुई, that is one of the questions. इसके अलावा यार एक चीज़ और नोटिस करो, मैंने आपको एक चीज़ बताई कि जब भी सरकार कुछ अपना हिस्सा बेच रही है, उसको डिसइन्वेस्ट कर रही है, तो सरकार क्या कर रही है, पैसे कमा रही है, सरकार की जेब में पैसा आ रहा है, ठीक है, ये सरकार बहुत सारी जगह यूज़ कर लेती है। पर मान लो सरकार इस पैसे को यूज़ कर रही है सिर्फ और सिर्फ अपना लोन चुकाने के लिए, तो क्या ये अच्छी चीज़ है? ये तो वैसा कहना हो गया कि मान लो आप एक परिवार हो, ठीक है, जैसे आपकी एक फैमिली है, अब आपकी फैमिली के ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है, आप पता क्या कर रहे हो, उस कर्जे को हटाने के लिए आज आपने ज़मीन बेच दी अपनी, कल को आपने अपनी दुकान बेच दी, कल को आपने अपने कुछ और बेच दिया, तो हो क्या रहा है, आप अपने को सुधारने की कोशिश नहीं कर रहे, आप बस ये कर रहे हो कि पुराना कर्जा आपको चुकाना है, उसके लिए कुछ भी बेचे जा रहे हो। तो यही सेम लॉजिक सरकार के ऊपर भी आता है कि या, क्या ये अच्छा लॉजिक हुआ कि जस्ट बिकॉज आपको सारा अपना कर्जा हटाना है, उस कर्जा हटाने के लिए आप अपने एसेट पे एसेट, एसेट पे एसेट, एसेट पे एसेट बेचते जा रहे हो। तो उस फंड को आप यूज कैसे करते हो, it is very very important. सिर्फ पैसा आना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, पैसे का सही इस्तेमाल होना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। एक आखिरी पॉइंट जो आपको डेफिनेटली यहाँ पे जानना चाहिए वो है आपका प्राइवेट मोनोपोली का। जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया जियो, एयरटेल और वी का, अगर मान लो सरकार हर जगह से इस तरह से पीछे हटती रहे तो प्राइवेट सेक्टर का रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, है ना। तो कहीं ना कहीं सरकार जब पीछे हट चुकी है तो प्राइवेट सेक्टर ही फिर हर चीज़ डिक्टेट करने लग जाएगा, क्या सही है क्या गलत है। उस केस में हो सकता है प्राइवेट सेक्टर की हमारे पास मोनोपोली भी देखने को मिल जाए। मोनोपोली का अर्थ आप सब समझते होंगे, मोनोपोली का अर्थ यही होता है कि एक सिंगल सेलर बच गया या फिर ओलिगोपॉली कह लो, या फिर कि एक बहुत ही कम नंबर ऑफ सेलर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर बहुत कम सेलर होंगे या सिर्फ एक ही सेलर होगा एंड सरकार उसमें रोल प्ले नहीं कर रही, तो प्राइवेट कंपनीज ही फिर एक तरह से डिक्टेट करेगी कि कोई आपको वस्तु खरीदनी है मेरे और आपके जैसे आम इंसान को, तो किस रेट के ऊपर खरीदनी है, ये सारा का सारा चीज़ें आपको प्राइवेट सेक्टर ही इस्तेमाल करेगा। और प्राइवेट सेक्टर इस्तेमाल कर रहा है और प्राइवेट सेक्टर अपने प्रॉफिट को देखेगा, उसको हमारे से, आम जनता से, सरकार से कुछ नहीं मतलब, उसको सिर्फ और सिर्फ मतलब है आपके प्राइवेट सेक्टर से, उसके प्रॉफिट से। तो ये प्र-, आपकी जो प्राइवेट मोनोपोलीज का इस तरह से बनना कहीं ना कहीं सिर्फ हायर प्रॉफिट्स के लिए होगा एंड इससे कहीं ना कहीं जो नुकसान होगा वो मेरे और आपके जैसे आम इंसान का ही होगा।
तो ध्यान रखना, जब भी आप डिसइन्वेस्टमेंट का आंसर लिखोगे उसमें आपको एक अच्छी डेफिनेशन, एक अच्छी इंट्रोडक्शन आपके पास होनी चाहिए, आपके पास कुछ डेटा हो या होना चाहिए, कुछ एक अच्छे एग्जाम्पल्स होने चाहिए, plus at the same time दोनों साइड्स ऑफ द कॉइन के पॉइंट्स जरूर होने चाहिए कि आखिर डिसइन्वेस्टमेंट करने से क्या-क्या फ़ायदा होता है and on the other hand किस तरह के नुकसान हमें डिसइन्वेस्टमेंट की वजह से देखने को मिलते हैं। तो ये एक आप होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग इसके माध्यम से कर सकते हो अपने डिसइन्वेस्टमेंट टॉपिक की।
तो दोस्तों यहाँ तक हमने मेजर मेजर जो टॉपिक्स थे, चाहे वो आपका बजट था, डिसइन्वेस्टमेंट था, जीएसटी था, वो सारे डिस्कस कर लिए हैं। अब कुछ ना छोटे-मोटे टॉपिक्स हैं, कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स हैं, उनको आगे हम समझ लेते हैं। एक यहाँ पर ना आपके सामने एक कर्व बनी हुई है, that is known as Laffer curve. Meaning समझना इसका कि आखिर लेफर कर्व का अर्थ क्या होता है। मुझे एक चीज़ बताओ, जब लेक्चर की स्टार्टिंग में मैंने आपको एक चीज़ पूछी थी कि टैक्सेस के बारे में जब हम चर्चा कर रहे थे बेसिकली डायरेक्ट इनडायरेक्ट की, अब आप एक चीज़ नोटिस करो यार, टैक्स ना कितना होना चाहिए? क्या आपने कभी ये सोचा है दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट कितना होना चाहिए? एक चीज़ आप नोटिस करते हो, आपके दिमाग में एक चीज़ आएगी कि सर मान लो सरकार ने टैक्स बढ़ा दिया, ठीक है, अगर सरकार टैक्स बढ़ा देगी तो आपके दिमाग में ये आएगा कि सरकार की इनकम बढ़ जाएगी, सरकार का रेवेन्यू बढ़ जाएगा। आपके दिमाग में ऐसा लग रहा होगा। बात भी सही है, आज अगर मैं मान लो सरकार को बीस परसेंट टैक्स दे रहा हूं, कल को मैं तीस परसेंट देने लग गया तो कहीं ना कहीं सरकार का रेवेन्यू बढ़ जाएगा, सही बात है। पर पूरी तरह से सही नहीं है ये। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि अगर मान लो टैक्स ना सरकार बहुत ज्यादा बढ़ा दे, मान लो पचास, साठ, सत्तर, अस्सी परसेंट ऐसे उसने कर दिया, उस केस में पता क्या होगा, मेरे दिमाग में एक चीज आएगी, मैं सोचूँगा यार कि सारी मेहनत मैं कर रहा हूँ, ठीक है, दोपहर में, रात में, रात रात भर जाके आपके लिए वीडियोस मैं बना रहा हूँ, सही बात है, मेहनत पूरी मैं करे जा रहा हूँ, पैसा सारा का सारा सरकार लिए जा रही है। उस केस में ना मैं कुछ गड़बड़ करने की कोशिश करूँगा। कैसी गड़बड़? मैं सोचूँगा यार मुझे नहीं टैक्स पे करना, कुछ तरीका निकाल लेते हैं ऐसा कि टैक्स को पे करना ही ना पड़े हमें। Are you getting my point? मैं टैक्स की चोरी करने लग जाऊँगा, क्योंकि अगर मुझे लगा यार मैं सौ रुपया कमा रहा हूँ और उसमें से पचास रुपया सरकार रखे जा रही है, मेरे पास इतना सा कम बच रहा है, तो मेरी कोशिश क्या रहेगी? मेरी कोशिश रहेगी कि यार मैं टैक्स ना चोरी कर लूं, मैं टैक्स ना पे करूँ किसी ना किसी तरीके से। गेटिंग द पॉइंट? तो एक्चुअल में क्या होता है ना, अगर आपने टैक्स को, टैक्स रेट को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, बहुत ज्यादा इंक्रीज कर दिया, उस केस में सरकार का रेवेन्यू नीचे आ जाता है, ठीक है। तो आपके दिमाग में एक चीज और आएगी, तो सर टैक्स रेट को अगर कम कर दे तो, देखो टैक्स रेट अगर मान लो बहुत कम होएगी, पांच परसेंट, दस परसेंट या उससे भी कम, उस केस में सरकार के पास कुछ रेवेन्यू नहीं आएगा कि मान लो मैं सौ रुपये कमा रहा हूँ, सरकार मेरे से बस दो परसेंट टैक्स ले रही है, तो सरकार को सिर्फ दो रुपए जाएँगे। तो यानी कि ना अगर टैक्स रेट बहुत कम हो तो भी सरकार के पास ज्यादा रेवेन्यू नहीं आता। क्यों? क्योंकि रेट ही कम है, परसेंटेज कम ही जा रहा है सरकार के पास। पर अगर टैक्स रेट बहुत ज्यादा कर दिया तब भी सरकार के पास कुछ नहीं जाएगा, क्योंकि लोगों को लगेगा कि यार हम काम कर ही क्यों रहे हैं अगर सारा पैसा सरकार को ही देना है तो।
Do you understand? तो एक्चुअल में ना एक ऑप्टिमल लेवल ऑफ हमारा टैक्स रेट होगा, वहां पर टैक्स रेवेन्यू मैक्सिमाइज होगा। तो सरकार को ना कोशिश ये करनी चाहिए कि एक सर्टेन लेवल का टैक्स रखे, ना बहुत कम ना बहुत ज्यादा, वहीं पर उसका रेवेन्यू मैक्सिमम हमें देखने को मिलेगा। इसी को बोलते हैं क्या, लेफर कर्व। आप नोटिस करो इसकी शेप क्या है। यहां पर अगर 0% टैक्स है तो सरकार को कोई कमाई नहीं है, 100% टैक्स है तो भी सरकार को कोई कमाई नहीं है। ये हमें ये वाली जो पोजीशन होती है ना जहां पर आपका टैक्स रेवेन्यू मैक्सिमम होगा, हमें वो पॉइंट ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए ताकि कहीं ना कहीं सरकार का जो रेवेन्यू है वो मैक्सिमाइज हो पाए, राइट। इसके अलावा देखो और एक दो मुद्दे और हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज कई बार न्यूज में आती है, that is capital gains tax. क्या होता है कैपिटल गेन? देखो कैपिटल आप समझते हो, मान लो जैसे ना मेरे पास कोई पेंटिंग है, कैसी पेंटिंग, मतलब जैसे मोनालिसा की पेंटिंग है मेरे पास, ठीक है। अब मेरे पास मोनालिसा की पेंटिंग थी और वो 1 लाख की थी या एक करोड़, एक करोड़ की मान लेते हैं, ठीक है। अब समय के साथ ना हो सकता है कि लोगों के अंदर उसकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ जाए उस पेंटिंग की, और वो पेंटिंग 1 करोड़ वाली अब 10 करोड़ की हो जाए। Is it really possible? Answer is yes. तो मुझे बताओ ये जो पेंटिंग मेरी 1 करोड़ की थी वो 10 करोड़ की हो चुकी है, बिल्कुल। तो यहां पर ना जो मेरा एसेट था वो एप्रिशिएट कर गया है, बिल्कुल कर गया है। 1 करोड़ वाली मेरी पेंटिंग 10 करोड़ की हो चुकी है। तो यहां पर ये 9 करोड़ एक्स्ट्रा क्या है? This is nothing but a capital gain, this is nothing but a capital gain. बिल्कुल सही बात है। और जब कैपिटल गेन होगा तो सरकार बोलेगी भाई एक काम करो, मुझे ना कैपिटल गेन टैक्स लगा दो। अगर ये शॉर्ट टर्म होता है तो उसको हम शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बोल देते हैं, अगर लॉन्ग टर्म होता है तो उसको long term capital gain, LTCG आप लोगों ने सुना होगा, है कि नहीं। तो यहां पर ना जब आप अपनी, अ, पेंटिंग को सेल करोगे उस समय लगेगा। ऐसा मत सोचना कि मेरे पास पेंटिंग पड़ी हुई है, आज 1 करोड़ की है, कल 10 करोड़ की हो गया। जब तक मैं बेचूंगा नहीं ना तब तक मेरे ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, तब लगेगा जब मैं उसको बेच दूंगा। वैसे तो पड़ी है तो पड़ी रहेगी, तब कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं। जब बेचूंगा, जब बेचने के ऊपर जो भी मेरा यहाँ पे एप्रिसिएशन हुआ उसके ऊपर मुझे टैक्स देना पड़ता है, that is known as capital gain tax. और UPSC ने यहाँ पे सवाल भी पूछा हुआ था, ध्यान से करना इस चीज को। यहाँ पर कह रहा है कि कौन से सर्कमस्टांसेस के अंदर आपका कैपिटल गेन हो सकता है। पहला कह रहा है कि मान लो प्रोडक्ट की सेल्स बढ़ गया। अब मान लो कोई प्रोडक्ट था, जैसे मान लो घड़ी है, ये वॉच की बात कर रहा हूं। अब पहले वॉच अगर एक बिकती थी, अब 10 बेचने लग गए हो आप। यहां पर पता क्या हुआ है, क्वांटिटी इंक्रीज हुई है, सेल्स मतलब क्वांटिटी इंक्रीज हुई है। ऐसा थोड़ी था कि पहले घड़ी 500 की थी अब वो 1 लाख की हो गई है, नहीं, ऐसा थोड़ी हुआ है। अगर ये चीज हुई होती तब उसको कैपिटल गेन बोलते हैं। क्वांटिटी बढ़ जाए उससे कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कैपिटल गेन का कोई रोल नहीं है। तो ये जो बात कह रहा है कि सेल्स बढ़ गई है, नहीं, जब तक उसकी वैल्यू एप्रिशिएट नहीं होगी तब तक हम नहीं बोलेंगे। सेकंड कह रहा है when there is a natural increase in the value of property owned, मान लो आपने प्रॉपर्टी खरीदी हुई थी, उसकी वैल्यू एप्रिशिएट कर गई, वहां पर सेम वस्तु पहले सस्ती थी अब वो महंगी हो चुकी है, तो वहां पर कैपिटल गेन लगेगा। Second is correct. Third कह रहा है कि मान लो जैसे आपने पेंटिंग वाला ही जो एग्जांपल था वो यहाँ पर थर्ड वाला बिल्कुल सही है। तो इसका सही जवाब क्या बनेगा? सही जवाब बनेगा option number B, 2 and 3 only will be the right answer. हाँ जी।
एक कॉन्सेप्ट और है यहाँ पे एफआरबीएम एक्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। एक्चुअल में ना जब मैंने आपके साथ डिस्कशन किया पूरा का पूरा कि जैसे हम बात कर रहे थे डेफिसिट और बाकी सारी चीज़ों की, तो आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस करी होगी, अगर मतलब सरकार बहुत ज़्यादा खर्चा करती जा रही है एंड कहीं ना कहीं पैसा वो कमा नहीं रही, इससे नुकसान किसके ऊपर होता है? आने वाली सरकारों के ऊपर, आने वाले लोगों के ऊपर। बिल्कुल ठीक बात है। तो 2003 में ना ऐसा सोचा गया कि हम एक एक्ट लेके आते हैं जो कि लाया गया FRBM act, fiscal responsibility and budget management act. इसके माध्यम से कोशिश ये की गई कि आपकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, साथ साथ आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट है, उनको अपना खर्चा, अपना जो घाटा था उसको कंट्रोल करना चाहिए। कितना कंट्रोल करना चाहिए? यहां पर टारगेट ये था कि 2008 तक जो हमारा एफडी होगा, fiscal deficit, वो 3% ऑफ जीडीपी तक आ जाएगा और सिमिलरली स्टेट के केस में भी सेम चीज आ जाएगी। एंड साथ ही साथ हमारा जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो खत्म करना है। मैंने आपको लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि किस तरह से रेवेन्यू डेफिसिट इतना ज्यादा खराब चीज होती है। It is like कि आप अपना रोजमर्रा के खर्चे करने के लिए भी आप कहीं से उधार ले रहे हो। तो कोशिश ये थी। फिर बाद में जब इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट की तरफ हम मूव करें तो हमने डिसाइड किया कि हाँ 2012 में हमने अमेंडमेंट ये किया कि हमारा ईआरडी जो होगा उसको जीरो करेंगे। पॉइंट सिंपली ये था कि भाई खर्चा कर रहे हो, सोच समझ के खर्चा करो, ऐसे रैंडमली फालतू चीजों पे खर्चा मत करो। तो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट आपका खत्म कर दो एंड fiscal deficit आपका 3% तक ले आओ जीडीपी का, ठीक है। पर हुआ पता क्या है, हुआ यह है कि हम इस टारगेट्स को अचीव नहीं कर पा रहे हैं because of different different reason. कभी इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया है, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक आ गया है, बहुत सारे कारण बचे हैं, तो हम इसको एक्सटेंड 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 ही करते जा रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर हमारे सामने एक एस्केप क्लॉज भी होता है। एस्केप क्लॉज का मतलब क्या कि यानी कि हमारा ये जो टारगेट था जो एक्ट के अंदर बताया गया है, इसको हम यहाँ पे एक्सीड भी कर सकते हैं, उसको एस्केप भी कर सकते हैं एक तरह से। कि मान लो अगर हमें लगे कि economy की अर्थव्यवस्था थोड़ी बेहतर करने के लिए ज़्यादा खर्चा करना पड़ रहा है तो करेंगे। कुछ इशू आ जाता है बहुत बड़ा, कुछ एग्रीकल्चर के अंदर समस्या आ जाती है, उसको टैकल करने के लिए करना है तो भी करेंगे, राइट। तो ये सारी बातें एफआरबीएम के अंदर बताई गई हैं, राइट। आप साथ ही साथ नोटिस कर पाओगे जो सरकार का जो जनरल सॉरी गवर्नमेंट डेट है उसकी अगर हम बात करें तो ओवरऑल गवर्नमेंट डेट की बात करें तो 60% गवर्नमेंट डेट हमें यहाँ पे करना है और साथ ही साथ 40% जो है सेंटर का, 20% स्टेट्स का, ये नंबर्स आपको थोड़े पता होने चाहिए, ठीक है। ये सारी एक्सेप्शंस है, जैसे फॉर एग्जांपल जो मैं बात नहीं कर रहा था एस्केप क्लॉज की, नेचुरल, नेशनल सिक्योरिटी हो गया, वॉर हो गया, कुछ और कंसिडरेशंस हो गया, कुछ क्लैमिटीज हो गया, कुछ एग्रीकल्चर कोलैप्स हो गया, ठीक है, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करने हैं हमें, इन अलग अलग केसेस के अंदर हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर टारगेट को ब्रीच भी कर सकते हैं, वहां पर हमें एस्केप क्लॉज देखने को मिल जाता है। अब ये जो एफआरबीएम है, fiscal responsibility and budget management, यहाँ पर ये एक्ट के साथ साथ ना ये मैंडेट किया हुआ है कि हमें यहाँ पर ना कुछ स्टेटमेंट्स भी यहाँ पे पेश करनी होंगी, ठीक है। जो बजट आता है ना हमारा, तो बजट के साथ ही हम यहाँ पे इन चीजों को पेश करते हैं, राइट। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक जो स्टेटमेंट है that is macro economic framework statement. यहाँ पर हम जीडीपी का डेटा हो गया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो गया, इन सब चीजों का डेटा हम यहाँ पे पब्लिश करते हैं। इसके अलावा मीडियम टर्म के अंदर हमारी fiscal policy कैसी रहने जा रही है, राइट, तो मीडियम टर्म के बारे में ये बताता है। उसके अलावा अगर हम बात करें ना, यहाँ पर बात होती है fiscal policy स्ट्रेटजी स्टेटमेंट की। इसके अंदर होता है कि सरकार का घाटा कितना है, राइट, डेफिसिट कितना है, एंड उस डेफिसिट को कम करने के लिए हम क्या-क्या स्टेप्स लेने जा रहे हैं, वो यहाँ पर स्टेटमेंट को दर्शाता है। एंड लास्टली हमारा होता है मीडियम टर्म के अंदर हम कहाँ पे कितना एक्सपेंडिचर करने की बात कर रहे हैं। बेसिकली पॉइंट पता क्या है इन डॉक्यूमेंट्स का, इन स्टेटमेंट्स का, सिंपली कि आप खर्चा कर रहे हो, ठीक है, सोच समझ के खर्चा करो ताकि एक तरह से ना अकाउंटेबिलिटी आए। जैसे आप भी कोई चीज खर्चा करते हो, अगर आप अपने खर्चे के बाद कहीं ना कहीं अपने पेरेंट्स को दिखाने लग जाओ कि मैंने इस महीने ये ये खर्चा किया, तो आपके दिमाग में भी अकाउंटेबिलिटी आएगी। अगली बार से खर्च करते समय थोड़ा सोचोगे कि यार हाँ इसको कोई देखेगा, राइट, उसके ऊपर सवाल किए जाएंगे। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो एफआरबीएम डॉक्यूमेंट्स के बारे में हमें पता होने चाहिए, राइट। इसके साथ ही UPSC ने क्वेश्चन हमसे पूछा हुआ था यहाँ पे कि कौन-कौन सी चीजें यहाँ पे प्रेजेंट करी जाती हैं, तो बिल्कुल इसका जो आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। तो काफी आसान क्वेश्चन UPSC ने ये 2020 में हमसे पूछा था। अब यहाँ पर एफआरबीएम के साथ ही कुछ एक छोटे-मोटे कॉन्सेप्ट्स लिंक्ड हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक कॉन्सेप्ट है फिस्कल डिसिप्लिन। मीनिंग पता होना चाहिए बस इनका, ज्यादा कुछ नहीं है, ये लास्ट ही चल रहा है हमारा। फिस्कल डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है? फिस्कल डिसिप्लिन का मीनिंग होता है, डिसिप्लिन वर्ड है ना, डिसिप्लिन, तो अगर आपके खर्चे और आपके रेवेन्यूज के बीच में एक सामंजस्य है, एक बैलेंस है, उसको हम फिस्कल डिसिप्लिन बोल देते हैं। उसके साथ ही फिस्कल कंसोलिडेशन, जब कहीं ना कहीं आप अपने घाटे को कम करने की कोशिश करते हो, मतलब एक तरह से अपना डेफिसिट आपने कम कर दिया, उसको बोलेंगे हम फिस्कल कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन में क्या होता है, आप अपने खर्चा एक तरह से कम करते हो, अपना रेवेन्यू बढ़ाने की कोशिश करते हो। ध्यान रखना ऐसा नहीं है कि फिस्कल डेट खत्म कर देना, जीरो नहीं करना, पर उसको कैसे हम कम कर सकते हैं, उसके लिए क्या policies अडॉप्ट करनी है, वो बात है। इसी तरह से एक टर्म आता है फिस्कल स्लिपेज। ये टर्म्स आपकी बुक्स में है। फिस्कल स्लिपेज की बात तब होती है जब मान लो जो टारगेट था fiscal deficit का, जैसे 3% जीडीपी का, हम वो टारगेट नहीं अचीव कर पाए, उसको क्रॉस कर दिया, दैट इज फिस्कल स्लिपेज। उसकी तरह से अगर मान लो आप अंधाधुंध हर चीज पे पैसा खर्च करे जा रहे हो रैंडमली, रेकलेस स्पेंडिंग उसको बोलते हैं, उसको हम टेक्निकल भाषा के अंदर फिस्कल प्रोफिलिगेसी यहाँ पे बोला जाता है। उसके साथ ही साथ एक होता है फिस्कल ग्लाइड पाथ। इसका मीनिंग क्या है कि मान लो हमारा जो भी टारगेट था उसको अचीव करने के लिए हम क्या-क्या स्टेप्स लेने जा रहे हैं, क्या-क्या हमारा पाथ होगा, उसको बोलते हैं हम फिस्कल ग्लाइड पाथ। ये सारे टर्म्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए। इसी तरह से एक और टर्म है जिसको हम बोलते हैं क्या, जिसको बोला जाता है फिस्कल ड्रैग। फिस्कल ड्रैग में क्या होता है, देखो एक चीज आप समझो, मान लो पहले आप कुछ पैसा कमाते थे, ठीक है, 100 रुपए कमाते थे, 100 रुपए के ऊपर मान लो 20% टैक्स लग जाता था, ठीक है। अब आपकी इनकम लेट से मैंने बोला 200 होगी, आपकी इनकम 200 होगी, डबल होगी आपकी इनकम, पर आप नोटिस करोगे शायद आपकी टैक्स स्लैब भी तो बढ़ जाएगी। पहले आप दस परसेंट, सॉरी, बीस परसेंट टैक्स देते थे, अब आप शायद 30% टैक्स देने लग जाओगे।
आपने एक्सपेक्ट तो ये किया था कि आपकी कमाई बढ़ चुकी है, तो अब आप कहीं ना कहीं ज़्यादा पैसों पे, ज़्यादा चीज़ों पे खर्चा करोगे, ज़्यादा एक्सपेंडिचर कर पाओगे, पर एक्चुअल में वैसा हुआ नहीं। पता है क्यों? क्योंकि ज़्यादा इनकम होने की वजह से आप जो हायर टैक्स स्लैब में मूव किए ना, उसकी वजह से आपका जो ओवरऑल पैसा था आपके पास, राइट, वो उतना नहीं बचेगा, राइट। प्रोग्रेसिव taxation के अंदर ये चीज़ हमें देखने को मिलती है कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ी, अकॉर्डिंगली टैक्स स्लैब आपका बढ़ गया। टैक्स स्लैब बढ़ने की वजह से आपको जितना पैसा मिलना चाहिए था या जितना आप स्पेंडिंग करना चाहते थे वो कहीं ना कहीं डिक्रीज हो जाती है। इसी को बोलते हैं फिस्कल ड्रैग। ठीक है, ध्यान रखना है किसमें हमें ये देखने को मिलता है fiscal drag, in a progressive taxation system, right. एक और कॉन्सेप्ट है जहां हम बात करते हैं टैक्स इवेजन, टैक्स अवॉइडेंस और टैक्स प्लानिंग की। देखो ये आपका इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा है वैसे to be very honest, but थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। टैक्स प्लानिंग ना एक अच्छी चीज होती है, जैसे हम सब लोग टैक्स प्लान करने की कोशिश करते हैं, मतलब ये कोई इलीगल चीज नहीं है, सही चीज है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप आराम से अपना देखते हो कि हाँ यार मुझे कहाँ पे कितना पैसा इन्वेस्ट करना है, कहाँ पे कैसे मैं मैनेज कर सकता हूँ, राइट, बिल्कुल प्रॉपर ढंग से अगर चीज करी जाती है उसको हम बोलते हैं टैक्स प्लानिंग। इसके अलावा ना एक चीज होती है आपकी टैक्स अवॉइडेंस। टैक्स अवॉइडेंस पता क्या होता है, कहीं ना कुछ लीगल लूप होल्स होते हैं, कुछ लॉज में कुछ ना आ, कमियां छुपी होती हैं, आप उस कमियों का इस्तेमाल करने की कोशिश करते हो, वो आपका टैक्स अवॉइडेंस में आता है। पर टैक्स इवेजन अपने आप में बड़ा ही खतरनाक हो जाता है। आप अपनी कंपनी की या अपनी खुद की इनकम दिखाते ही नहीं हो, राइट, वो सब चीजें। तो ये तो अपने आप में पूरी तरह से इलीगल है, राइट। जो आप नोटिस नहीं करते कि इनकम टैक्स का छापा पड़ा है किसी बंदे के ऊपर, वो इसी कॉन्टेक्स्ट में होता है कि कहीं यहाँ पे टैक्स इवेजन तो नहीं हो रही। Do you get my point? Do you get my point? ठीक है, एक दो टर्म्स और हैं। एक है आपकी टैक्स बॉयंसी। बॉयंसी समझते हो कि किसी चीज को बदलाव किया उसका कितना इफेक्ट आया। तो अगर मान लो आपकी जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ है, इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब आपकी जीडीपी, अगर मान लो किसी देश की जीडीपी बढ़ रही है, जीडीपी बढ़ना अच्छी बात है, जैसे इंडिया की भी बढ़ रही है, पर क्या उस जीडीपी के साथ साथ आपके टैक्स की कमाई भी बढ़ रही है? समझ पा रहे हो? अगर मान लो जीडीपी आपकी ग्रोथ तो हो रही है देश की, पर अगर सरकार की टैक्स उतना नहीं मिल रहा, that means what? That means कि सरकार के पास पैसा नहीं आ रहा, सरकार खर्च कैसे करेगी, दिक्कत आएगी। कई बार इसका मतलब ये भी आप निकाल सकते हो कि अमीर और गरीब का अंतर भी बढ़ता जा रहा है, राइट। तो टैक्स बॉयंसी और कुछ नहीं बल्कि आपका एक यूनिट अगर जीडीपी में इंक्रीज हुआ, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपका टैक्स में कितना इंक्रीज हुआ, दैट इज टैक्स बॉयंसी। इसी तरह से एक और टर्म टैक्स इलास्टिसिटी। दोनों का अंतर समझना, दोनों में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं टैक्स इलास्टिसिटी और टैक्स बॉयंसी में। बॉयंसी आपका जीडीपी के साथ लिंक होता है, पर टैक्स इलास्टिसिटी की जब हम बात करते हैं यहां पर ना, जैसे मैंने कहा कि मान लो पहले टैक्स रेट बीस परसेंट था, अब बीस परसेंट से मैंने इसको कम करके पंद्रह परसेंट कर दिया। अब ये टैक्स रेट बदलने की वजह से क्या मेरे टैक्स रेवेन्यू में बदलाव आया या नहीं आया, वो होता है टैक्स इलास्टिसिटी। बॉयंसी में जीडीपी का इंपैक्ट देखते हैं, आपका इलास्टिसिटी में हम देखते हैं टैक्स रेट चेंज करने का इंपैक्ट हम यहाँ पे नोटिस करते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा fiscal policy का टॉपिक। ठीक है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो मैंने आपके साथ कवर कर दिए हैं। आई विल सजेस्ट कि आप डेफिनेटली बुक के थ्रू आप एक बार गो थ्रू कीजिए ताकि अच्छे से आपका टॉपिक क्लियर हो जाए। कुछ छोटे-छोटे फैक्चुअल चीज़ें और हैं बुक के अंदर, उनको आप खुद अपने एंड पे अंडरस्टैंड कर सकते हो। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको समझा दी। सबसे इंपॉर्टेंट देखो वही है जो मैंने बात करी थी बजट की, आपकी जीएसटी की बात करी थी और आपका जो जो आपका था, अ, डिसइन्वेस्टमेंट वाला टॉपिक, वो मेंस के पर्सपेक्टिव से डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन सकता है। दोस्तों इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you so much for joining, all the very best, thank you so much.